हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं हमेशा की तरह। और नहीं कर रहे हैं ना तो बच्चा लोग करनी शुरू कर दीजिए, क्योंकि भाई आपका CLASS 12 है और CLASS 12 यानी कि बोर्ड एग्जाम्स, ठीक है, और बोर्ड एग्जाम्स यानी कि उसके बाद क्या, NEET, NEET की तैयारी करनी है, है ना। तो भाई जब सपने बड़े देख रहे हो तो तैयारी भी तो बड़ी ही करनी पड़ेगी। तो चलो फिर इस बड़ी सोच के साथ, बड़ी तैयारी के साथ अपना चैप्टर शुरू करते हैं हम, ठीक है। क्या नाम है जिसका? वंशागति तथा विविधता के सिद्धांत, यानी कि जिसको हम क्या बोलते हैं, principles of inheritance and variation, ठीक है। आज भाई इस चैप्टर, आ, इस लेक्चर में हम क्या बात करेंगे, इंट्रोडक्शन देखेंगे इसका, यानी परिचय की बात करेंगे सिर्फ, ज्यादा कुछ इसमें डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। क्योंकि ऐसा कहते हैं कि भाई किसी बिल्डिंग को बनाने से पहले उसके बेस को तैयार किया जाता है, ठीक है। इसी तरीके से ये वो चैप्टर है जहां पर इस चैप्टर को समझाने से पहले आपका बेस तैयार करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी Biology टीचर, और हम यहाँ पे बात करेंगे भाई principle of inheritance and variation, यानी कि वंशागति और विविधता के सिद्धांतों के बारे में, ठीक है। तो चलो बिना किसी देरी के फटाफट से क्लास को शुरू कर देते हैं। वीडियो अपने दोस्तों को फटाफट से शेयर कर दो। जो नए बच्चे जुड़े हैं उनको क्या करना है भाई, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पड़ोस में ही बेल आइकन दिया हुआ है उसको बटन तक को प्रेस कर दो, ठीक है, ताकि नोटिफिकेशंस हर बार की तरह आपको मिलते रहें। चलो फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हम्म, और वंशागति तथा विविधता के सिद्धांत को जानते हैं। तो यहाँ पे वंशागति का मतलब क्या बोला जाएगा भाई, वंशागति को बोलेंगे अनुवंशिकी का आधार, ठीक है। अगर मैं वंशागति को बोलती हूँ तो क्या है ये, ये है हमारे अनुवांशिकी का आधार, ठीक है, आधार, ओके, ठीक है। तो ये क्या है हमारा अनुवांशिकी का आधार है। चलो ठीक है, मान लेते हैं हम, क्योंकि भाई चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले समझना तो पड़ेगा कि एक्चुअली में ये चैप्टर है इसका नाम क्यों रखा गया है, ठीक है। ये आपसे क्या चीख चीख के कहना चाहता है बेचारा, क्रोमोसोम देखो चल चल के ना थक गया है, ठीक है। तो यही बता रहा है कि वंश की गति किससे होती है, वंश की गति भाई इसी से होती है, ठीक है। तो वंश की गति और उसकी विविधता, यानी कि उसमें क्या है, variation, यानी कि बदलाव, चेंज, परिवर्तन, कुछ कह सकते हैं, ठीक है। तो यहीं पे वो बताना चाह रहा है कि भाई अनुवांशिकी का आधार है, ठीक है। फिर ये क्या करता है, इसमें कुछ लक्षण होते हैं, ठीक है। क्या है इसमें लक्षण है, जैसे जो हमको हमारे माँ बाप से, हमारे माता पिता से हमको मिलते हैं, हमारे, अरे बाप रे क्या हो गया पेन में, माता पिता से, ठीक है, किस में जाते हैं, जनरेशन्स में जाते हैं, जनरेशंस में जाते हैं, ठीक है, जनरेशन से जनरेशन पास होते हैं, ठीक है। मतलब हमारे माता पिता से हमको मिला और हमारे नाना नानी दादा दादी से हमारे माँ बाप को मिला, उनके माँ बाप से उनके माँ बाप मतलब <laughs> उनके बच्चों को मिला। मतलब तो समझो कि दादा दादी से नाना नानी से हमारे माँ बाप में, हमारे माँ बाप से हम में, हमसे फिर हमारे बच्चों में, हमारे बच्चों से फिर उनके बच्चों में, तो बेसिकली ये गति, ये मूवमेंट, ठीक है, ये जो चलेगा, ठीक है। तो ये लक्षण जो क्या होते हैं भाई, माता पिता से जनरेशन से जनरेशन में क्या होते हैं भाई, पास होते हैं, यानी कि जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यानी कि पेरेंट्स से ये ऑफ स्प्रिंग्स में जा रहे हैं। जैसे कि कौन से लक्षण हो गए, जैसे कि लक्षण आपके हो गए क्या, आ, हम हेयर्स का ले सकते हैं, हेयर्स यानी कि जो बाल होते हैं, ठीक है, हेयर्स हो गए, ठीक है। और फिर हेयर्स के बाद क्या है, आई कलर हो गया है, ठीक है, आई का कलर हो गया है, ठीक है। और इस तरीके से क्या है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो भाई पास आउट होते हैं पेरेंट्स से उनके बच्चों में, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है, ये अनुवांशिकी का आधार है, ठीक है। जब विविधता की बात करते हैं तो विविधता में क्या है, असामान्य लक्षण होते हैं, इसमें क्या है, असामान्य लक्षण, ठीक है। तो विविधता की अगर हम बात करते हैं, विविधता की अगर हम बात करते हैं, ये क्या है, असामान्य लक्षण है, असामान्य लक्षण, ठीक है। ये क्या है, असामान्य लक्षण है ये। अरे बाप रे, लक्ष्य लिख दिया है मैंने तो, असामान्य लक्षण, ठीक है। जो क्या है भाई, हम्म, क्या है, चलो बता देते हैं क्या है, टेंशन की क्या बात है, सब बताएंगे। हम्म, जो असामान्य लक्षण जो है, असामान्य लक्षण, ठीक है, ये क्या है, जनक और संतति में जो होते हैं, जनक और संतति में जो होते हैं, ठीक है, कि भाई क्या है कि भाई है तो हम अपने माता पिता के बच्चे, ठीक है, लेकिन बिल्कुल डिट्टो ये नहीं है कि हाँ एक एक चीज हमारे माँ बाप से मिलती जुलती है। कभी कभी क्या होता है कि हाँ बहुत से तो क्या होते हैं बहुत एकदम रिजेंबल करते हैं, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि बिल्कुल ही अपने माँ बाप से मैच नहीं होते हैं, ठीक है, कि है तो माँ बाप के बच्चे लेकिन फिर भी शक्ल मैच नहीं हो रही है, तो ये क्या है, विविधता हो गई, ये असामान्य लक्षण हो जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अब लेते हैं भाई इस चैप्टर का ओवरव्यू, ठीक है। चैप्टर का नाम हमने समझ लिया है कि बेचारा क्रोमोसोम देखो चलते चलते थक गया है, ठीक है, कि वो वंश में गति कर रहा है ना, वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पहुंच जा रहा है, ठीक है। तो वो कह रहा है जल्दी से चैप्टर का ओवरव्यू ले लो भाई, मैं थक चुका हूँ। चलो फिर ओवरव्यू ले लेते हैं चैप्टर का, ठीक है। तो इस चैप्टर में सबसे पहले क्या देखेंगे, मैंने क्या बोला, परिचय की बात करेंगे, यानी कि इंट्रोडक्शन। हम देखेंगे परिचय, जिसको हम क्या बोलते हैं, इंट्रोडक्शन, ठीक है, ठीक है जी। उसके बाद क्या देखेंगे, फिर दूसरे नंबर पे हमारे पास आता है आ, मेंडल के नियम, मेंडल के नियम, ठीक है। तो मेंडल के नियम कौन कौन से थे, चलो देख लेते हैं भाई। प्रभाविता का नियम आ गया सबसे पहले हमारे पास, है ना। कौन सा आ गया? प्रभाविता का नियम, ठीक है, ये आ गया। दूसरा क्या आ जाएगा हमारे पास? वियोजन का नियम, है ना, वियोजन का नियम, ठीक है। तीसरा क्या आ गया हमारे पास? स्वतंत्र, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या आ गए हमारे पास? तीन मेंडल के नियम आ गए हैं, ठीक है। चलो ठीक है, दूसरा हमने ये जान लिया। अब ती, अब तीसरा हमारे पास क्या है भाई? मेंडल के विचलन है तीसरा हमारे पास, ठीक है, मेंडल के विचलन, या जिसको हम क्या कहते हैं, मेंडलवाद बोलते हैं, ठीक है, मेंडलवाद। चलो जी ठीक है, यहाँ पे जान लेते हैं कि यहाँ पर मेंडलवाद में क्या क्या आता है। तो मेंडलवाद में हम क्या पढ़ेंगे सबसे पहले? अरे भाई इस पेन ने तो आज जान ले ली। अपूर्ण, अपूर्ण प्रभाविता का नियम, ठीक है, ये आ जाएगा। दूसरा हमारे पास आ गया सह प्रभाविता का नियम, ठीक है। फिर तीसरा हमारे पास आ जाएगा सहलग्न, सहलग्न व, व पुनर्योजन, पुनर्, अरे बाप रे, पुनर्योजन, ठीक है। तो ये चीजें क्या है, ये आपके मेंडलवाद में आ गई। तो यहाँ तक बताओ सबको क्लियर हो गया हम्म कि भैया पहला इंट्रोडक्शन है, दूसरा मेंडल के नियम है और तीसरा मेंडल के विचलन यानी कि मेंडलवाद। तो ये क्या है हमारा इस चैप्टर का ओवरव्यू है, ठीक है, कि इस चैप्टर में हम भाई इस पूरे चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे, ठीक है, क्लियर सबको? हम्म चलो इसके बाद और क्या आता है, इसके बाद और भी आता है, ऐसा नहीं है कि यहीं रुक गया है। जगह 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 लिंग निर्धारण, हम्म यहां लिख देते हैं, चलो लिंग निर्धारण, ठीक है, लिंग निर्धारण यानी कि सेक्स डिटर्मिनेशन। तो यहाँ सेक्स डिटर्मिनेशन में आप क्या पढ़ेंगे, हम्म कि भाई मेल और फीमेल जो होते हैं, यहाँ पर कि जो नर और मादा हैं, अरे बाप रे चल जा भाई, क्यों गुस्सा कर रहा है, ओहो हो हो, कीप हो गया है इसीलिए।
हम्म आजा, हाँ, जो नर और जो मादा है, ठीक है, इनमें क्या होते हैं, इनमें गुणसूत्र होते हैं, ठीक है, इनमें क्या होते हैं, गुणसूत्र, यानी कि जिसको हम क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे इसके बारे में। पहले क्या पढ़ेंगे हम, मानव का देखेंगे इसमें कि भैया मानव भी है हमारे पास यहाँ पर, ठीक है, कौन है, मानव, ठीक है, मानव है हमारे पास, कीट हैं हमारे पास, ठीक है, और कौन है, पक्षी है हमारे पास, ठीक है, पक्षियों में, कीटों में, ठीक है, और कौन है हमारे पास भाई, मधुमक्खी, कौन है, मधुमक्खी, ठीक है, ये है हमारे पास। तो यहाँ पर सेक्स डिटर्मिनेशन हम इनमें देखेंगे, ठीक है। इसके बाद एक और आ जाता है भाई, इसके बाद आता है उत्परिवर्तन, ठीक है। उत्परिवर्तन कहाँ लिखें, अरे बाप रे, चलो इंट्रोडक्शन थोड़ा छोटा कर देते हैं, अरे नहीं होगा, हाँ उत्परिवर्तन कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, चलो यहाँ लिख देते हैं उत्परिवर्तन, ठीक है। उत्परिवर्तन यानी कि क्या होता है, जब जीन गड़बड़ा जाते हैं तो म्यूटेशन हो जाता है, जीन से बदलाव हो जाता है, तो उसको बोलते हैं उत्परिवर्तन। फिर इसके बाद आता है आनुवंशिक विकार। इसके बाद एक और चीज आती है आनुवंशिक विकार, आनुवंशिक विकार, ठीक है, ये आता है। अब इस आनुवंशिक विकार में आप क्या पढ़ोगे, हाँ इसमें पढ़ेंगे हम दो चीजें, ठीक है। एक तो मेंडलीय विकार के बारे में जानेंगे यहाँ पर हम, किसके, मेंडलीय, मेंडलीय विकार, ठीक, और दूसरा क्या है भाई, गुणसूत्रीय विकार, गुणसूत्रीय विकार। तो ये है हमारे चैप्टर का ओवरव्यू फाइनली, ठीक है। तो इसमें इतनी सारी चीजें हमको पढ़नी है, मैं यहाँ वन टू थ्री लिख देती हूँ ताकि आप कंफ्यूजन में ना आओ, ठीक। Number one, number two, number three, ठीक है, नंबर फोर, और ये है आपका नंबर, नहीं ये नहीं है, नंबर फाइव, नंबर फाइव, और ये क्या है आपका नंबर सिक्स। ये चीजें हैं, ठीक है। तो कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है कि आगे पीछे हो गया है one two three four five six, ऐसे के ऐसे ही पढ़ेंगे हम सीक्वेंस में, कोई भी चीज आगे पीछे नहीं होगी, बस थोड़ी जगह नहीं थी इसलिए ये आगे पीछे हो गए, इसलिए मैंने नंबर लिख दिया सीक्वेंस का, ठीक है। चलो अब हम आ जाते हैं भाई इसके परिचय के ऊपर। पहले ओवरव्यू देखो। ओवरव्यू में आज हमारे पास क्या क्या है, परिचय है, मेंडल के वंशागति नियम है, ग्रेगर जॉन मेंडल के बारे में जानेंगे हम, मेंडल के वंशागति नियम, अच्छा हाँ ठीक है उसको जानेंगे। फिर मटर के पौधे का चयन ही क्यों किया गया ये देखेंगे, ठीक। चलो इंट्रोडक्शन पे जब आ गए हैं, परिचय देखते हैं। तो परिचय में क्या है हमारे पास कि वंशागति आनुवांशिकी का आधार है, मैंने पहले ही बता दिया था शुरुआत में।
ठीक है, कि वंशागति वह प्रक्रम है जिसके लक्षण जनक से संतति में जाते हैं, जो माता पिता से उसके बच्चे में जाते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, लक्षण एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास आउट हो रहे हैं। ठीक, फिर विविधता की बात करते हैं तो विविधता जनक और जनतनी, विविधता जनक और जो संतति के लक्षणों की असामान्य व्यवस्था है। ठीक है, या अस, असमानता की क्या है, अवस्था है। ठीक है, क्या है, लक्षणों की असमानता की अवस्था है। तो ये हो गया भाई हमारा वंशागति और विविधता दोनों का मतलब। हम्म, चलो अब हमारे पास आता है भाई मेंडल के वंशागति नियमों के बारे में हम बात करते हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं तो हमें मालूम है कि कौन थे ये। हम्म, तो इनको हम क्या कह सकते हैं भाई मेंडल जी को कि आ, अगर मैं बात करूं कि अनुवांशिकी के जनक कौन थे, अगर मैं बोलती हूं कि अनुवांशिकी के जनक की बात करती हूँ, ठीक है, कि अनुवांशिकी के जनक कौन थे, तो क्या बोलोगे आप, मुझे क्या जवाब दोगे? आप में से ऐसे कितने बच्चे हैं जिन्हें पता है इसका जवाब कि हाँ भाई अनुवांशिकी के जनक कौन थे। और इसको मैं स्टार मार्क कर रही हूँ, ये कहीं ना कहीं एक नंबर में आके फंस जाता है, चाहे आप अपने ट्वेल्थ के एग्जाम्स की बात करो या NEET में भी बोल दो। ठीक है, चलो तो इसका सही जवाब है भाई ग्रिगोर, ग्रिगोर चल जा रे बेटा, ग्रिगोर जॉन मेंडल। ठीक है, ग्रिगोर जॉन मेंडल। चलो ठीक है, अब ये कौन थे, ये कौन थे भाई, जर्मन ऑस्ट्रे, अरे देखो यहाँ छूट गया। ओके, तो ये कौन थे, ग्रिगर जॉन मेंडल। अगर हम इनकी बात करते हैं तो ये कौन थे, जर्मन और ऑस्ट्रेलियाई थे ये। ठीक है, ये कौन थे, जर्मन ऑस्ट्रेलियाई। ठीक है, क्या थे वो, पादरी थे, यानी कि मॉन्क। ठीक है, मॉन्क थे। अब ये 19वीं सदी में वहां पे अनुवंशिकी की बातचीत चल रही थी। ठीक है, 19वीं सदी की बात है, वहां पे अनुवंशिकी की बात चल रही थी। तो एक बार क्या ध्यान में आया इनके, ये पादरी थे, ये अपने उद्यान में काम कर रहे थे। कहाँ काम कर रहे थे ये, अपने उद्यान में काम कर रहे थे। जो चर्च था उसके सामने एक उद्यान था। ठीक है, तो उद्यान में वो क्या कर रहे थे भाई, काम कर रहे थे। ठीक है, किस पे, मटर के पौधे पे। ठीक है, तो उन्होंने जो काम किया, ठीक है, पहले तो अच्छा बताती हूँ, वहां पे उद्यान में काम करते थे, लेकिन फिर 19वीं सदी की बात है कि वहां पे किसकी, अनुवंशिकता की बात चल रही थी। नए नए वैज्ञानिक, बड़े बड़े वैज्ञानिक अपना अपना काम कर रहे थे। ठीक है, अलग अलग खोज के बारे में बता रहे थे कि भाई मैंने ये खोज करी, मैंने वो खोज करी। तो भाई <coughs> हमारे जो मेंडल साहब थे, इनके दिमाग में आया क्यों ना मैं भी कुछ ऐसा करूं कि भाई मेरा भी नाम हो जाए, कुछ अलग चीजें हो जाए। इनको बड़ा इंटरेस्ट आया, तो इन्होंने कहा चलो ठीक है। इन्होंने बोला मैं मटर के पौधे के ऊपर काम करता हूँ। <coughs> सॉरी, तो इन्होंने क्या किया, मटर के पौधे के ऊपर काम किया। हम्म, ठीक है जी, मटर के पौधे पे काम किया, ठीक है। कब तक? सात सालों तक। कब तक? सात सालों तक किया, ठीक है। यानी कि ईयर 1856 से लेके 1863 तक काम किया इन्होंने, ठीक है। इतने टाइम इन्होंने काम किया। अब इसके दो साल बाद, यानी कि जब ये सात साल बीत गए तो इन सात सालों के दो साल बाद, फिर दो साल बाद, दो साल बाद उन्होंने क्या किया, ये जो प्रयोग किया इन्होंने वो प्रकाशित कर दिया, ठीक है। ये जो प्रयोग था, जो प्रयोग उन्होंने किया है, ठीक है, इस प्रयोग को क्या किया उन्होंने, प्रकाशित कर दिया, ठीक है, प्रकाशित कर दिया एक पत्र, एक छोटी सी पत्रिका में, ठीक है, एक छोटी सी पत्रिका में, ठीक है। कब किया था भाई? 1865 में किया उन्होंने, ठीक है, इसको प्रकाशित कर दिया, ठीक है। तो ये हमारे मेंडल जी ने काम किया। अब क्या हुआ, जब इन्होंने उसको वहां पे पब्लिश कर दिया, लेकिन उस टाइम क्या था भाई, उस टाइम डार्विन जी का बहुत नाम चल रहा था, सब लोग उनको पूछ रहे थे। ऐसा होता है ना, किसी ना किसी का सीजन आता है, हम्म, कि भाई जब सीजन आता है तो क्या होता है कि जो ज्यादा मतलब बड़ा होता है ना, जिसकी बातचीत ज्यादा चल रही होती है, लोग उसी के आगे पीछे घूमते हैं कि हाँ हाँ ये जो इसने इसने जो बोला होगा ठीक बोला होगा। तो बेचारे मेंडल जी कहते हैं, इनका छोटी सी पत्रिका में इन्होंने पब्लिश किया था, ठीक है, तो उस टाइम इनको कोई नहीं पूछ रहा था। लेकिन फिर क्या हुआ, कुछ टाइम बाद तीन वैज्ञानिक आए, ठीक है, फिर कुछ टाइम क्या हुआ, कुछ टाइम बाद तीन वैज्ञानिक आए, ठीक है, जिन्होंने क्या किया, इन्होंने जो मेंडल के नियम था उसको फिर से खोजा, ठीक है। फिर कुछ टाइम बाद क्या हुआ, तीन वैज्ञानिक आए, तीन वैज्ञानिक आए, ठीक है, इन्होंने क्या किया, जो मेंडल का नियम था, जो मेंडल का नियम था उसको क्या किया, पुनर्खोज किया उसका, ठीक है, पुनर्खोज की उसकी, मेंडल के जो नियम थे उसकी पुनर्खोज करी, ठीक है, पुनर्खोज करी, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो तीन वैज्ञानिक थे इनका नाम क्या क्या था बताइए, कौन बता सकता है नाम क्या क्या थे उनके? तो ये जो तीन वैज्ञानिक थे इनका नाम था भाई ह्यूगो, ह्यूगो डी ब्रिज, ठीक है, पहले वैज्ञानिक। दूसरे कौन थे, कार्ल, कार्ल कोरेंस, ठीक है, और तीसरे कौन थे भाई, एरिन वॉन शेरमेक, ठीक है। तो ये तीन महान वैज्ञानिक थे जो आए, जिन्होंने क्या किया, जो मेंडल जी का नियम था मेंडल जी का, उनकी पुनर्खोज करी और उसको पढ़ा उन्होंने, क्योंकि ये भी उसी पे काम कर रहे थे मटर के पौधे पे। तो इन्होंने जब मेंडल जी के बारे में सुना कि भाई एक ऐसे ऐसे वैज्ञानिक है जिन्होंने मटर के पौधे के ऊपर काम किया है। तो फिर क्या हुआ, इन्होंने बोला क्यों ना चलो एक बार इनसे बात भी कर ली जाए, इनका भी देख लिया जाए कि इन्होंने क्या किया है, हो सकता है हमारी जो सोच है वो मिल रही हो, या हो सकता है कि इनका बेटर हो, ठीक है, हो सकता है कि हमारा बेटर हो। तो यही कुछ ऐसे ख्याल उनके मन में आया होगा और उन्होंने क्या किया कि चलो उसकी पुनर्खोज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने वो किया। फिर क्या हुआ, उन्होंने जब खोज करी ना तो उन्होंने क्या पाया, उन्होंने बोला कि भाई मेंडल जी ने जो इसके बारे में बताया है वो तो सच है। और इसी वजह से क्या हुआ, उन्होंने बोला कि मेंडल जी जो हैं वो क्या हैं, वो आनुवंशिकता के जनक हैं। इन्होंने ही कहा कि मेंडल कौन है, आनुवंशिकता के जनक हैं, ठीक है। और तब से ही बोला गया है, जाना गया है कि आनुवंशिकता का जनक कौन है, तो भाई ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है। क्लियर इतना? थम्स अप करके फटाफट से बता दो कि हाँ भाई इतनी चीज समझ में आ गई है, ठीक है। तो उसके बाद हम क्लास को क्या कर सके, आगे और बढ़ा सके। हम्म, चलो बढ़ा देते हैं क्लास को आगे। ओके, अब जी चलो जब मेंडल जी के बारे में हम बात कर ही रहे हैं तो थोड़ा सा चलो उनके क्या बायोग्राफी जान लेते हैं उनकी, है ना। बायोग्राफी जान लेते हैं कि भाई कौन है, क्या है, कहाँ से आए हैं, क्या करते थे, क्यों करते थे और ब्ला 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 ब्ला, ठीक है। चलो जान लेते हैं। देखो इनसे मिलो, ये है हमारे मेंडल साहब, ठीक है। और एक बात हमेशा याद रखना, जब भी किसी साइंटिस्ट का नाम लेते हैं तो या तो सर कह के या जी कह के रिस्पेक्ट दे के बात करते हैं, क्योंकि ये वही महान लोग हैं भाई जिनकी वजह से आज हम इतना कुछ पढ़ रहे हैं, इतना कुछ क्या हो रहा है, तरक्की हुई है, ठीक है। वरना हमें तो पता ही नहीं चलता कि मटर के पौधे में भी ऐसा कुछ होता है, हाँ, या आनुवंशिक विकार आते हैं या मेंडेलियन विकार है, कुछ नहीं पता चलता अपने को। आज भी हम वही लोग होते हैं जो हमेशा जीरो में जी रहे थे। हम्म, तो ऐसे महान लोगों की रिस्पेक्ट में हमेशा सर या जी का यूज करें, ठीक है। चलो ओके, तो यहाँ ग्रेगर जॉन मेंडल के बारे में जब बात हो रही है तो मेंडल जी ने क्या किया, मेंडल जी ने सात सालों तक यानी कि सेवन इयर्स तक क्या किया, सेवन इयर्स यानी कि 1856 से लेके 63 तक, ठीक है, 1856 से लेके 1863 तक क्या किया इन्होंने, पाइसम सटाइवम, ठीक है, यानी कि क्या है, मटर का पौधा, जिसको हम क्या बोलते हैं, मटर, पाइसम सटाइवम के ऊपर सात सालों तक काम किया, ठीक है, यानी कि मटर के पौधे के ऊपर। तो ये जो मटर का पौधा था, ये जो मटर का पौधा, अरे भाई क्यों दिक्कत कर रहे हो तुम, ये जो मटर का पौधा था यहाँ पे क्या था कि भाई क्या थे, विप्रयासी, यहाँ पर विप्रयासी क्या लक्षण देखने को मिले। यहाँ पे इनको क्या मिले, विप्रयासी लक्षण देखने को मिले। ठीक है, यानी कि, कि भाई एक लंबा, ठीक है, और एक बौना पौधा, ठीक है, लंबा और बौना पौधा, ठीक है, कि विप्रयासी लक्षण मतलब जो एक दूसरे के अपोजिट है, अलग है, एक लंबा पौधा मिला और एक बौना पौधा मिला इनको। ठीक है, चलो ठीक है जी। अब यहाँ पर इन्होंने क्या किया, प्रयोग करा। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने क्या किया, प्रयोग करा। ठीक है, प्रयोग में क्या हुआ भाई यहाँ पर कि प्रयोग में क्या करे, लक्षण देखे, इसके प्रयोग में लक्षण को देखा। ठीक है, क्या लक्षण थे भाई, जब कृत्रिम संकरण कराया गया, कृत्रिम, कृत्रिम संकरण, ठीक है, संकरण, ठीक है, यानी कि स्वपरागण की क्रिया, स्वपरागण की क्रिया, ठीक है, स्वपरागण की क्रिया जब की गई तो यहाँ पर तब उन्होंने इस प्रयोग में कृत्रिम संकरण देखे थे, जब वहां पर स्वपरागण की क्रिया करी गई थी, तो यहाँ पर उन्होंने कृत्रिम संकरण को देखा था। ठीक है, किया था उन्होंने स्वपरागण की क्रिया में क्या किया था, कृत्रिम संकरण की वहां पे प्रोसेस करी गई थी। ठीक है, चलो अब यहाँ पे एक और चीज भाई कि उन्होंने अपना गणितीय व संख्या किए। ठीक है, क्या किया उन्होंने अपना गणितीय व संख्या किए। ठीक है, यानी कि उन्होंने क्या किया, अपनी मैथ्स अप्लाई कर दी, विश्लेषण का यूज किया। ठीक है, उन्होंने अपनी मैथ्स अप्लाई कर दी यहाँ पे प्रयोग में। क्या किया कि भाई अपना गणितीय व संख्या किए विश्लेषण, इसके बेसिस पे क्या किया उन्होंने, प्रयोग करा। क्या किया, प्रयोग करा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ये जिन्होंने प्रयोग किया था ना, यही क्या बना, यही इनके फेल होने का कारण भी बना। यही जो था फेल होने का कारण भी था, कारण बना। ठीक है, बाद में जब दूसरे वैज्ञानिकों ने इसको समझा ना, तब इसकी सक्सेस की बात सामने आई। ठीक है, बाद में जब इसको दूसरे वैज्ञानिकों ने समझा तब उन्होंने बोला कि नहीं भाई ये तो सक्सेसफुल है। ठीक है, तब इसके सक्सेस की बात सामने आई। ठीक है, अब जो मटर के नमूनों की संख्या थी, है, अगर मैं मटर के नमूनों की संख्या की बात करती हूँ, ठीक है, मटर के नमूनों की जो संख्या थी वो क्या थी भाई, वो थी अनगिनत।
अनगिनत, ठीक है, अनगिनत थी, ठीक है। हम्म, तो मटर के नमूनों की संख्या क्या थी? अनगिनत थी। तो इ-, इनको जो है उससे बहुत फायदा मिल गया कि भैया ये तो अच्छी बात है, अनगिनत है यानी कि खराब भी हो जाएंगे तो मेरे पास तो और ऑप्शन है, और कर सकते हैं, ठीक। हम्म, चलो अब यहाँ पर जो है थोड़ा सा उनके देख लेते हैं मेंडल के वंशागति नियम के बारे में, ठीक है। चलो कि भाई ग्रेगर जॉन मेंडल ने बगीचे में मटर के पौधे में सात वर्षों तक काम किया, ठीक है। संकरण के प्रयोग किए तथा इसके आधार पर जीवों की वंशागति नियम को प्रस्तावित किया, ठीक है। अब इनकी सफलता के कारण क्या थे? तो ये क्या था, सांख्यिकीय विश्लेषण और गत-, गणितीय तर्कशास्त्र का जीव विज्ञान की समस्याओं के समाधान हेतु प्रथम उपयोग भी मेंडल द्वारा वंशागत अन्वेषण के दौरान ही किया गया था। ओके, उनके प्रयोग के नमूने की विशाल संख्या ने उनके आंकड़े को विश्वसनीयता प्रदान करी। मतलब जब बोला कि यार इतने ज्यादा क्या है नमूने हैं, इतने सारे नमूने हैं, तो क्या हुआ भाई विशाल संख्या में, तो उसके आंकड़ों को इसलिए क्या मिल गया, एक ट्रस्ट मिल गया, ठीक है। उनके परीक्षाधीन पौधे की उत्तरोत्तर पीढ़ियों पर किए गए प्रयोग तथा उनके सफल निष्कर्षों ने सिद्ध किया कि मेंडल के वंशागति नियमों में व्यापकता थी, ठीक है। चलो अब देखो, उन्होंने वो वहां पे सवाल उठा कि भाई मटर के पौधे का ही चयन क्यों किया गया, उन्होंने बोला, ठीक है। तो इसका क्या जवाब मिला कि मेंडल ने मटर के पौधे के उन लक्षणों पर विचार किया जो सर्वथा विपरीतार्थ थे, यानी कि जो हमेशा से उनके मतलब एक दूसरे के उल्टे थे, विपरीत मतलब उल्टे, जैसे कि लंबे या बौने पौधे, पीले या हरे पौधे, ठीक है, उल्टे हुए एक दूसरे के। हम्म, इसके कारण उसे वंशागति नियमों का आधारभूत ढांचा तैयार करने में मदद मिली। ओके, तो यहाँ क्या था, ये जो पादप है, ठीक है, ये पादप मात्र, ये जो पादप है मा-, मात्र का पादप एक वर्षीय होता है। ये पादप क्या है, एक वर्षीय है। एक वर्षीय है यानी कि भैया बहुत जल्दी जल्दी ये उग सकता है। यहाँ पे ये भी आता है, जब परिणाम मिला कम समय में मिला, यानी कि भाई जब इसका रिजल्ट आना था बहुत जल्दी आ गया। ऐसा भी हो सकता था कि भाई साल लग जाते रिजल्ट आने में, लेकिन यहाँ तो सिर्फ एक वर्ष की बात है, क्योंकि ये पादप क्या है, ये एक वर्षीय पादप है, इसलिए मटर में सात जोड़ी विप्रयासी लक्षण मिले इनको, है ना, कि भाई सात पेयर हैं, अलग अलग हैं इसमें, ठीक। कम स्थान में आसानी से उगा सकते हैं, बताओ, आसानी से, आसानी से, ठीक है। अब कम स्थान में मटर का पौधा उग सकता है बहुत ही आसानी से। चलो अब सवाल आता है भाई पौधे कि मटर के पौधे में सात जोड़ी विप्रयासी लक्षण की जब हम बात करते हैं तो क्या है। चलो हम्म, तो यहां पर हमारे पास सबसे पहले आएंगे क्या, हम लेते हैं यहाँ पौधे, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास आ गया पौधा। फिर क्या आएगा हमारे पास, पुष्प। थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं, कि भाई पुष्प, पुष्प के बाद क्या आ गया? बीज, और फिर क्या आ गया? फली। ठीक है, तो वन टू थ्री और फोर ये आ गए। अब इसके लक्षणों की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ लिख लेते हैं लक्षण। ठीक है, यहाँ आ गए लक्षण। ठीक है, लक्षण आ गए। ठीक, लो जी ये लक्षण आ गए। यहाँ क्या है? प्रभावी। यहाँ क्या आ गया? प्रभावी। और यहाँ क्या आ गया? अप्रभावी, अप्रभावी। ठीक है, ठीक है, लक्षण, फिर प्रभावी मतलब डोमिनेंट हो गया आपका। ठीक है, प्रभावी मतलब डोमिनेंट, ठीक है ना, और अप्रभावी मतलब रिसेसिव, रेसेसिव। चलो ठीक है, अब जब हम पौधे की बात करते हैं तो यहाँ पे लक्षण हमने क्या पकड़ा था? ऊंचाई। ठीक है, यहाँ पे लक्षण पकड़ा उन्होंने ऊंचाई। ठीक है, फिर यहाँ पे जब प्रभावी की बात हुई तो प्रभावी क्या थे यहाँ पर? कि सभी लंबे थे, सभी क्या थे? लंबे। ठीक है, चलो ठीक है। अब अगर हम अप्रभाविता की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या आया कि रिसेसिव यानी कि जो अपने आप को शो नहीं कर पाए वो क्या थे? वो बौने थे, बौना। ठीक है, चलो ठीक है जी, मान लेते हैं। फिर चलो पुष्प की बात करते हैं तो पुष्प में उन्होंने दो कैरेक्टर लिए। ठीक है, एक तो पुष्प का रंग, पुष्प का रंग, पुष्प का रंग, और दूसरा क्या था? पुष्प की स्थिति। ठीक है, ये दो चीजें थी वहां पर। तो जब हमने इसके प्रभावी देखा यानी कि डोमिनेंट देखा तो भाई रंग की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे क्या था? बैगनी। ठीक है, बैगनी, बताओ बैगनी लिख दिया, वही ना जो हम बोलते हैं ना हम वही लिखते हैं। ठीक है, तो पुष्प का रंग क्या था? बैगनी था। ठीक है, बैगनी रंग। और अगर इसकी स्थिति की बात करते हैं तो ये क्या था? अक्षीय। ठीक है, ये तो हमारा डोमिनेंट में आया। फिर रेसेसिव की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या था? पुष्प का रंग सफेद था। ठीक है, और स्थिति की बात करते हैं तो क्या थी ये? अंत है। ठीक है, चलो जी ठीक है, ये भी मान लेते हैं। अब यहाँ पे जब बीज की बात करते हैं, यहाँ पे जब बीज की बात करते हैं तो इन्होंने बीज में भी दो लक्षण लिए। एक तो जो बीज है तो बीज के रंग को लिया इन्होंने, और दूसरा क्या लिया?
बीज का आकार, दो चीजें यहाँ पर उठाई। फिर जब यहाँ पर प्रभावी चीज के बारे में आया तो प्रभावी में क्या आया इनके पास कि भाई जो बीज का क्या है रंग है वो तो पीला निकला, ठीक है, और इसमें क्या निकला जो अप्रभावी था यहाँ पे हरा निकला, ठीक है। फिर इन्होंने जब उसका बीज का आकार देखा तो भैया बीज का आकार यहाँ पर गोल आ गया, ये तो गोल आ गया। फिर यहाँ अप्रभावी में क्या देखा उन्होंने कि भाई ये क्या है, मुरझाया हुआ, या है ना मुरझाया हुआ कुछ ऐसे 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 करके जो सिकुड़ सा जाता है बिल्कुल, ठीक। फिर फली की बात आई, फली में भी इन्होंने क्या लिया, रंग और आकार लिया भाई। फली में क्या लिया, रंग लिया और आकार लिया, ठीक है। फिर जब रंग की बात आई तो भाई इसका रंग तो हरा निकला, ठीक है, जो प्रभावी थे, और जो अप्रभावी थे उसका रंग तो पीला निकला, ठीक है। फिर जब इसके आकार की बात हुई तो भैया जो प्रभावी थे वो क्या थे, फूली हुई थी, ठीक है, और जो अप्रभावी थे उनका क्या हुआ, वो सिकड़े हुए थे, सिकुड़े हुए, ठीक है। तो यहाँ पर ये उन्होंने लक्षण देखे, तो कितने लक्षण हुए ये देखो, हम्म, कितने लक्षण उठाए उन्होंने यहाँ पे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और ये क्या है सातवां। कितने हो गए बताओ, सेवन हो गए, हो गए सेवन है ना। तो ये सात लक्षण थे जो वो क्या थे कि भाई मटर के पौधे में सात जोड़ी विप्रयासी लक्षण, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको, बहुत इजी है, मुझे पूरी उम्मीद है कि समझ में आया होगा, ठीक। चलो ये देखो, ये आपकी बुक में कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, है ना, इसको देख सकते हो। लेकिन उससे पहले क्या है, चलो मैं थोड़ा सा समझा देती हूँ, कहाँ समझाएं, जगह नहीं बची। हम्म हम्म चलो क्या करते हैं, क्या करते हैं, एक पेज ऐड कर लेते हैं। हम्म कीप करा इसको हमने, और क्या किया हम यहाँ पर, अच्छा पेज तो था यहाँ पे भाई, ये रहा, लो यहाँ एक पेज ऐड ऑन हो गया है, तो इसको समझ लेते हैं। हमने क्या बोला, एक, हाँ, हमने क्या बोला कि भाई दो तरीके के पौधे थे, ठीक। एक क्या था, लंबा था, ठीक है, इसका संकरण किसके साथ हुआ, जो बौना था, ठीक है, ये था। इन दोनों का क्या हुआ, संकरण हुआ, ठीक है, इन दोनों का क्या हुआ, संकरण हुआ, ठीक है। तो यहां पर जो प्रथम पीढ़ी थी, जो प्रथम पीढ़ी थी यहाँ पर, वहां क्या हुआ कि प्रथम पीढ़ी यहाँ पर क्या थी, प्रभावी थी। प्रथम पीढ़ी क्या थी यहाँ पर, प्रभावी थी, ठीक है। चलो ठीक है, मान लेते हैं यहाँ पे प्रथम पीढ़ी प्रभावी थी। तो जब ये जो प्रथम पीढ़ी यहाँ पर आई, इसका स्वयं परागण कराया गया, स्वयं परागण हुआ, ठीक है। प्रथम पीढ़ी का क्या हुआ, स्वयं परागण हुआ। तो संतति जो आई, तो जो संतति आई थी उनसे क्या हुआ, एक बौना पौधा बन गया भाई, एक बौना बना, ठीक है, उससे बौना पौधा बना एक, ठीक। फिर क्या हुआ, इस बौने पौधे ने क्या किया, ये जो बौना पौधा था इसने जो प्रथम पीढ़ी थी, जो प्रथम पीढ़ी थी उसमें क्या किया, प्रथम पीढ़ी में खुद को खुद को छुपा दिया था, ठीक है। क्या किया इसने, खुद को छुपा दिया था यहाँ पे। तो यहाँ पे ये समझो कि भाई बोला कि उन्होंने एक लंबा पौधा और एक बौना पौधा, ठीक है, मेंडल जी ने ये बोला। फिर उन्होंने बोला कि उसका संकरण कराया गया, ठीक है, प्रथम पीढ़ी यानी कि इसको हम एफ वन जनरेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो प्रथम पीढ़ी में क्या हुआ, ये जो आया प्रथम पीढ़ी आई वो क्या थी, प्रभावी थी, यानी कि वो क्या थी, डोमिनेंट थी, दूसरे को छुपा रही थी और खुद को उभार रही थी, ठीक है। कुछ लोग होते हैं ना, कुछ लोग भी प्रभावी होते हैं कि जो क्या करते हैं, अपनी छाप छोड़ देते हैं और जो सामने वाला होता है उसकी छाप को दबा देते हैं, उसको डोमिनेट कर देते हैं। हम्म तो यहाँ पर जब ये जो प्रथम पीढ़ी आई, इसका स्वयं परागण हुआ, तो क्या हुआ, एक नई संतति आई। हम्म जब नई संतति आई तो वहां पे जो संतति आई वो क्या था, वहां पे एक बौना पौधा बना, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो थी संतति थी, इसने क्या किया, प्रथम पीढ़ी में खुद को छुपाया था, बेसिकली ये है। हम्म तो यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, जीन आता है। जीन को अगर हम बोले तो क्या है भाई, अनुवंशिकता की मूल इकाई होती है, ठीक है। जीन क्या होती है, अनुवंशिकता की मूल इकाई होती है, ठीक है, इकाई मतलब आ, कह सकते हैं कि भाई क्या डीएनए, डीएनए का टुकड़ा है ना, डीएनए का टुकड़ा जो क्या करता है, जो प्रोटीन संश्लेषण करता है, संश्लेषण करेगा और लक्षणों का निर्धारण करता है, और लक्षणों का निर्धारण हाँ निर्धारण करता है, ठीक है, निर्धारण, ठीक है। अब लक्षण कैसे, तो अगर हम लक्षण के निर्धारण की बात कर रहे हैं तो हम क्या बोलेंगे भाई, आ, लक्षणों के निर्धारण मतलब कि कैरेक्टर्स, हम्म, कि भाई लक्षण यानी कि कैरेक्टर्स हो गए, और दूसरा क्या हो गया, प्रवृत्ति यानी कि ट्रेट्स हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो चीज क्या करता है, निर्धारित करता है, प्रवृत्ति यानी कि ट्रेट्स, ठीक है। अब ट्रेट्स क्या हो गई, ट्रेट्स जैसे कि हम ट्रेट्स की जब बात करते हैं तो ब्लू, ब्लैक और ब्राउन और ग्रीन आईज, ठीक है, ग्रीन आईज, ये हो गई ट्रेट्स हो गई है ये, ठीक है, ये ट्रेट्स हो गई हैं। चलो, और लक्षण क्या है, लक्षण है भाई आई कलर, ठीक है, यानी कि आंख का रंग। तो ये हमारा क्या है, लक्षण है, और ये लक्षण की प्रवृत्ति है, ठीक है। क्या निर्धारित करता है ये, लक्षण और उसकी प्रवृत्ति को निर्धारित करता है। तो लक्षण हमारे पास आई कलर है और प्रवृत्ति ये रही हमारे पास उसके कलर्स, ठीक है, ठीक है, चलो मान लेते हैं। अब बात है कि भाई जब यहाँ पर इतने सारे एक्सपेरिमेंट चल रहे थे तो मेंडल जी ने क्या बोला था? हाँ, मेंडल जी ने जो जिसको हम जीन कहते हैं उसको क्या कारक नाम दिया था, कारक यानी कि फैक्टर, ठीक है, जो बाद में चल के, जो बाद में चल के क्या कहलाया, जीन कहलाया, ठीक है, बाद में चल के जीन कहलाया, ठीक है। अब हमको मालूम है भाई कि अगर हम क्या बात करते हैं, कोई सेल है, अगर हम किसी सेल की बात करते हैं, ये क्या है, एक सेल है। सेल के अंदर क्या होता है, हमको मालूम है सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में क्या है अपना डीएनए होता है, डीएनए है ना, और अपना गुणसूत्र होता है, डीएनए होता है, जीन होता है, सब किसमें होता है भाई, केंद्रक के अंदर होता है। तो चलो यहाँ से इस गुणसूत्र को हम बाहर ले आते हैं, कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, ठीक है, ये क्या है, मध्य अवस्था में कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, ठीक है। अब इस गुणसूत्र में क्या होते हैं, गुणसूत्र की बात करते हैं तो इस गुणसूत्र में क्या होते हैं, डीएनए होता है, ठीक है, डीएनए होता है। डीएनए क्या है भाई, डीएनए डबल हेलिक्स होता है, ये क्या है, डबल हेलिक्स होता है डीएनए, ठीक है, डबल हेलिक्स है मान लेते हैं। और डीएनए बना किससे होता है, ये बना हुआ होता है छोटे छोटे खंडों से, छोटे छोटे खंडों से मिलकर बना हुआ होता है, खंडों से मिलकर बना हुआ होता है ये डीएनए, ठीक है। अब ये जो छोटे छोटे खंड होते हैं यही क्या कहलाते हैं, ये जो खंड होते हैं छोटे छोटे, यही क्या कहलाते हैं, जीन कहलाते हैं, ठीक है। और जो क्या करते हैं, जो लक्षणों को निर्धारित करते हैं, क्या करते हैं ये, लक्षणों को निर्धारित करते हैं, ठीक है, या निर्धारण करते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर। हम्म, फिर अगर हम कहते हैं कि भैया जीन है तो जीन आगे चल के क्या करता है, हम्म, अच्छा जगह नहीं बची, यहीं पे लिख देते हैं। तो ये जीन है, ये जीन आगे चल के क्या करता है, आगे आगे चलकर क्या करेगा, ये आरएनए का निर्माण कर देता है, ठीक है, आरएनए का निर्माण भी करता है, ठीक है, निर्माण। अब कौन से डिफरेंट टाइप हो सकते हैं, चाहे वो आर आर एन ए हो, है ना, R R R R N A हो, एम आर एन ए हो, या फिर टी आर एन ए हो, ठीक है, कोई सा भी आर एन ए हो सकता है, है ना। तो ये क्या है, ये हमारा बेसिक चीजें हैं जीन के बारे में, जिसको बहुत पहले नाम दिया गया था कारक यानी कि फैक्टर, जो आगे चल के क्या कहलाया, जीन कहलाया। और ये जीन जो होता है ये आनुवंशिकता की मूल इकाई होता है, जो क्या होता है, डीएनए का टुकड़ा होता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर। चलो भाई, अब हमारे पास आता है अलील। हम्म, तो भाई अलील क्या होता है, एक ही गुण को नियंत्रित करने वाले। अलील क्या होते हैं, एक ही गुण जो होता है, एक ही गुण को नियंत्रित करने वाले और एक गुणसूत्र पर, गुणसूत्र पर एक विशिष्ट, विशेष क्षेत्र पर, क्षेत्र पर पाए जाने वाले, पाए जाने वाले जीन के, जीन के वेरिएंट को अलील कहते हैं, अलील कहते हैं, ठीक है। क्या कहा हमने, एक ही गुण को नियंत्रित करने वाले, जो एक ही गुण को नियंत्रित करेगा, ठीक है, और एक गुणसूत्र पर एक विशिष्ट क्षेत्र पर पाया जाता है, ठीक है, तो जा-, पाए जाने वाले जीन के इस वेरिएंट को अलील कहते हैं, ठीक है। चलो जी ठीक है, मान लेते हैं। अब जो अलील है, ठीक है, कहाँ गया, हाँ, जो अलील है ये लक्षण के लिए काम करता है। ये जो अलील है किसके लिए काम करेगा, ये लक्षण को दर्शाने के लिए, ठीक है। हमने ये जाना कि ये लक्षण को दर्शाने के लिए काम करता है। हम्म, और ये जो अलील है साथ साथ क्या है, ये जीन का विकल्प की, जो जीन होता है, जीन का विकल्पी रूप, विकल्पी रूप कहलाता है ये, ठीक है। ये क्या है, जीन का विकल्पी रूप है, और साथ साथ ये क्या करता है, किसके ऊपर काम करता है, लक्षणों के ऊपर ये काम करता है यहाँ पर, ठीक है। चलो अब हमने क्या बोला, हमने बोला कि भाई मेंडल ने क्या लिया था, एक लंबा और एक बौना पौधा लिया था, ठीक है। मेंडल ने क्या लिया, एक लंबा और दूसरा बौना पौधा लिया था, ठीक है। तो चलो इनके गुणसूत्र देख लेते हैं।
इस तरीके से यहाँ पर तो लंबा तो कैपिटल टी और ये क्या हो गया स्मॉल टी जो बौना था, ठीक है। अब यहाँ पर इसके अंदर क्या है, अलील होते हैं, हम्म ये रहे भाई अलील है इस पे कहीं पे, ठीक है, ये क्या है अलील, चलो जी अलील है। अब हमको मालूम है कि हमको इससे इसका जब क्रॉस कराया तो हमको क्या मिला, इसका कैपिटल टी कैपिटल टी मिला एक, है ना, और दूसरा क्या मिला हमको, कैपिटल टी स्मॉल टी मिला। इसका क्या करवाने से, संकरण करवाने से, इसका संकरण करवाने से जब इसको हमने संकरण कराया तो हमको क्या मिला, कैपिटल टी कैपिटल टी, और दूसरा क्या मिला, कैपिटल टी स्मॉल टी। तो कैपिटल टी क्या हो गया इसका मतलब, ये तो भाई लंबा वाला पौधा हो गया, ठीक है, और ये क्या हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर भी क्या होगा, लंबा पौधा होगा। क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो कैपिटल टी है, यहाँ पर जो अलील मौजूद है वो क्या है, वो प्रभावित है, मतलब वो अपने आप को शो करता है, ठीक है, यहाँ पर वो शो कर रहा है, इसका मतलब ये क्या है, इसका लक्षण है, ठीक है। चलो ठीक है, यहाँ तक क्लियर सबको, है ना, ये क्या है, इसका लक्षण है कि भाई ये अपने आप को शो कर रहा है। हम्म चलो ठीक है फिर, हाँ अब आ गया समयुग्मजी, ठीक है। तो ये जो समयुग्मजी है, तो इस समयुग्मजी यानी कि होमोजाइगस, तो हमने इसको क्या बोला, यहाँ पर होते हैं होमो, सम मतलब अम, अरे सम, समयुग्मजी, हाँ समयुग्मजी <laughs> समयुग्मजी, ठीक है। तो समयुग्मजी का मतलब क्या हुआ कि समान, है ना, समयुग्मजी का मतलब समान अलील, होमोजाइगस, ठीक, समान अलील, ठीक है, इसका मतलब हुआ समान अलील, अलील, ठीक है, होमोजाइगस समयुग्मजी। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर क्या मेंडल के अकॉर्डिंग, जो मेंडल जी थे, तो मेंडल के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हुआ था कि भाई एक तो लंबा पौधा था, है ना, और दूसरा क्या था, बौना था, ठीक। अब जो लंबा था उसके पास क्या थी, कैपिटल टी कैपिटल टी, और जो बौना था उसके पास क्या थी, दोनों ही स्मॉल थी, ठीक है, दोनों ही स्मॉल थी यहाँ पर, ठीक है, मेंडल जी के हिसाब से। अब जब यहाँ पे क्या है, यहाँ पर एक और प्रकार का लक्षण आ जाता है, ठीक है, यहाँ पर एक और प्रकार का, एक और प्रकार की जीनी संरचना होती है, ठीक है, जीनी संरचना या जीन स्ट्रक्चर बोल सकते हैं, ठीक है। कौन सी होती है भाई, कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है, यानी कि यहाँ पर जो लक्षण है वो क्या है, लंबा है, जो लक्षण है वो क्या है, लंबा है, ठीक है। चलो ठीक है, ये मान लेते हैं कि जब हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे, समयुग्मजी की बात कर रहे हैं, ठीक, ठीक है जी, समयुग्मजी हो गए। तो हमने क्या बोला कि भाई जीन क्या है, दो प्रकार के हैं, ठीक, एक क्या है समयुग्मजी है और दूसरा क्या है विषमयुग्मजी है। ये है आपका समयुग्मजी, इसको गलत मत समझ लेना, ठीक है, सम युग्मजी, ठीक है, ध्यान में रखना वो गलत हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया भाई, इस तरीके से एक और लक्षण आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम इस समयुग्मजी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा, हमने क्या बोला कि इस तरीके से क्या है, ये क्रोमोसोम है, है ना, यानी कि गुणसूत्र है, तो इसके ऊपर क्या है, इसके ऊपर लोकस है समान, ठीक है, कि भाई capital T capital T locus है इसके ऊपर, इसका जो लोकस है वो क्या है, कैपिटल टी कैपिटल टी दोनों के ऊपर। हम्म, इसका मतलब ये क्या है, समान हो गए, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल टी कैपिटल टी है। लेकिन अगर हम विषम युग्मजी की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, भिन्न अलील होते हैं, यानी कि भिन्न अलील होते हैं, यानी कि अलग-अलग होते हैं अलील, ठीक है। अगर यहाँ पे लोकस की बात करते हैं हम इसके गुणसूत्र के ऊपर, तो यहाँ पे लोकस क्या है, <clears throat> यहाँ पे, यहाँ पे क्या है भाई, यहाँ पे है कैपिटल टी और यहाँ पे है स्मॉल टी, ठीक है, यहाँ पे कैपिटल टी, यहाँ पे है स्मॉल टी। तो यहाँ पर क्या हो गया कि यहाँ तो हमने बोला समान अलील वाले होते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, भिन्न अलील वाले होते हैं, ठीक है। तो इस चीज को यहाँ पर ध्यान में रखना है। <clears throat> चलो ठीक है, हम्म, अब, अब, अब आगे बात करते हैं इसमें, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा विषम युग्मजी यानी भिन्न अलील और समयुग्मजी यानी कि समान अलील के बारे में इतनी बात हो गई। इतना ध्यान में रखना है कि सम मतलब एक समान, ठीक है, और विषम मतलब भिन्न या अलग, ठीक है, भिन्न बोल दो या अलग बोल दो, ठीक है, भिन्न अलग, ठीक है, विषम मतलब अलग एक दूसरे से, भिन्न भिन्न, और सम मतलब एक जैसे, ठीक है। चलो अब ये जो है ये क्या है, ये हमारा क्या है, समयुग्मजी, एक जैसे हैं, ठीक। ये भी क्या है, समयुग्मजी, एक जैसे हैं। लेकिन यहाँ पर एक और संरचना है भाई, कैपिटल टी स्मॉल टी। ये जो कैपिटल टी स्मॉल टी है वो ये है, ठीक है, यानी कि भिन्न भिन्न अलील मौजूद है इस पे, ठीक है। ये दोनों तो क्या है भैया, समान है ना, या कैपिटल टी कैपिटल टी है, स्मॉल टी स्मॉल टी। लेकिन ये जो संरचना आई है कैपिटल टी स्मॉल टी, यहाँ पे लक्षण क्या है कि ये लंबा है, ठीक है। तो ये क्या है, ये भिन्न है, ये अलग है, इस वजह से ये क्या हो गया भाई, विषम युग्मजी हो गया, ठीक है। क्लियर सबको इतनी बात है ना? चलो ठीक है, बढ़िया बात, आगे बढ़ जाते हैं। अब हमारे पास आता है जीनोटाइप यानी कि जेनेटिक मेकअप, और दूसरा है फिनोटाइप, ठीक है। तो अगर हम जीनोटाइप की बात करते हैं, अगर हम जीनोटाइप की बात करते हैं तो आनुवंशिक सामग्री, ठीक है, आनुवंशिक सामग्री को ये संदर्भित करता है। क्या करता है ये? आनुवंशिक सामग्री को संदर्भित करता है, संदर्भित करता है या मतलब बताता है, ठीक है। चलो ठीक है, समझ गए हम इसको, ठीक है। तो यहाँ पे क्रोमोसोम में हम जानते हैं तो हम जानते हैं कि अगर ये जीनोटाइप ये कहाँ होता है, ये क्रोमोसोम में होता है, यानी कि गुणसूत्र में होता है, ठीक है। तो भाई इसके हिसाब से क्या है कि भाई कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। मेंडल के हिसाब से ये क्या था, लंबा था, लंबा पौधा, और ये क्या था, बौना पौधा था, ठीक है, मेंडल जी के हिसाब से ऐसा ही था, है ना। तो अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो टाइप के जीन है हमारे पास। कहाँ पर, यहाँ पर क्या है, देखो दो टाइप के जीन है हमारे पास, ठीक है, कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। तो ये क्या है, दो टाइप की जीनी संरचना है, यानी कि क्या है, ये क्या है, जीनी संरचना है, दो टाइप की जीनी संरचना, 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 ठीक है। तो मेंडल जी का जो लॉ था वन टू थ्री, मेंडल जी के तीनों लॉ के हिसाब से जीनोटाइप और फिनोटाइप इसका क्या होगा, ये क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो ये क्या बोला हमने कि भाई जो क्या बोलते हैं, लंबा है, ठीक है, उसके पास क्या है, जो जीनी संरचना है वो अलग है, और जो बौना है उसके पास क्या है, जीनी संरचना अलग अलग है, ठीक है। तो जीनोटाइप क्या है, बेसिकली जीनोटाइप समझो कि जो आ, क्या बोलते हैं, फिनोटाइप को तो हम ये बोलेंगे कि ये जो हमको दिख जाता है, फिजिकली दिख रहा है, लेकिन ये जो जीनोटाइप है ये आपको दिखेगा थोड़ी, ये कहाँ है, ये तो जीन के बारे में बात हो रही है ना कि भाई जीन जो है आपको दिखाई थोड़ी देगा, जीन कहाँ है, डीएनए में है, ठीक है। तो हम एक सपोजिशन करके चल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। हमको मालूम है कि ये क्या आनुवंशिक सामग्री को संदर्भित करता है कि हाँ आनुवंशिक सामग्री कोई चीज है उससे रिलेटेड ये है, यहाँ पे हम इतना बोल सकते हैं। लेकिन अगर हम फिनोटाइप की बात करते हैं तो फिनोटाइप तो फिजिकली है भाई, आप देख सकते हो। क्या आप यहाँ पे देख सकते हो कि भाई कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी कहाँ पर है, नहीं देख सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको ये पता है कि हाँ ये पौधा लंबा है या ये पौधा बौना है, तो ये जो आपको मालूम है कि ये पौधा लंबा है और बौना है, ये क्या है, फिनोटाइप हो गया, ठीक है। लेकिन अगर आपको मालूम है कि ये कैपिटल टी कैपिटल टी है और स्मॉल टी स्मॉल टी है, ये क्या है, ये जीनोटाइप हो गया, यानी कि जीन का टाइप हो गया, ठीक है। और ये लंबा और बौना ये क्या हो गया, ये फिजिकली हो गया, जो आप देख सकते हो। तो फिनोटाइप में मैं क्या बोलूंगी कि जीव को देखने योग्य, ये क्या होती है, ये एक जीव होता है, एक जीव की देखने योग्य विशेषता, मतलब जिसको आप क्या है देख सकते हो, ठीक है, जिसको आप देख सकते हो, ये क्या है आपका फिजिकल स्ट्रक्चर कहलाएगा। ये क्या है, फिजिकल स्ट्रक्चर, ठीक है, क्योंकि इसको आप देख सकते हो। लेकिन क्या आप जीन्स को देख सकते हो? नहीं देखते हो, वहां पे आप सपोज करके चल रहे हो, यहाँ पर हर एक चीज सपोज कर रहे हो। लेकिन अगर फिनोटाइप की बात आती है तो यहाँ आपको देख के सब कुछ पता चलता है, ठीक है। तो ये क्या है, किसी एक जीव की देखने योग्य विशेषता के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, चलो जी देख लेते हैं कि हमने क्या बोला कि जो फिजिकल है इसका लक्षण क्या है, हम लक्षण को लेके चल रहे हैं फिजिकल में कि भैया ऊंचाई लक्षण लेते हैं हम। मेंडल जी ने ऊंचाई एक लक्षण लिया था, तो हमने कहा था कि एक लंबा पौधा था, एक क्या था, बौना था, ठीक है। एक तो लक्षण ये था, दूसरा लक्षण क्या लिया था उन्होंने कि भाई फूल का रंग, फूल का रंग, तो अगर रंग की बात करते हैं, एक बैगनी था, ठीक है, और एक क्या था, सफेद था, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें क्या है भाई, ये सारी की सारी चीजें आप देख सकते हो ना कि ऊंचाई उसकी लंबी है या छोटी है, ठीक है, या फिर रंग उसका बैगनी है या सफेद है, देख सकते हो आप। आप फिजिकली इन चीजों को देख रहे हो, है ना, तो इसलिए ये क्या है, फिनोटाइप, यानी कि जो चीज आप देख सकते हो फिजिकली, ठीक। चलो ठीक है, अब यहाँ पे भाई क्या बात है कि जो प्रभावी होगा वो क्या करेगा, खुद को शो करता है, ये ऑलरेडी हम बता चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर लंबाई प्रभावी होगी तो वो अपने आप को शो कर देगी, और क्या है, बौना जो होगा वो छुप जाएगा, ठीक है। अगर बैगनी रंग प्रभावी है तो वो अपने आप को बैगनी रंग दिखाएगा और सफेद रंग छुप जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली जो प्रभावी जीन होगा वो अपने आप को क्या करेगा, शो कर देगा, ठीक है। क्लियर दोनों चीजें? चलो ठीक है। तो अब प्रभावी और अप्रभावी चलो यहाँ समझ लेते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि जो प्रभावी होगा वो शो करेगा खुद को, ठीक है। तो प्रभावी क्या मतलब, जो प्रभावी होगा, जो प्रभावी होगा वो क्या करेगा, खुद को प्रदर्शित करता है, प्रदर्शित या दर्शाता है भी लिख सकते हैं, दर्शाता है, ठीक है। वो क्या करता है, खुद को दर्शाता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रभावी अलील में ये होगा, मतलब कह सकते हैं कि जो प्रभाव दिखाता है, जो प्रभाव दिखाता है, ठीक है, आप ऐसे भी बोल सकते हो कि जो प्रभाव दिखाता है, ठीक है। वही अगर मैं अप्रभावी की बात करती हूँ तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं जो छिप जाते हैं, जो छिप जाता है या जो छिप जाए, ठीक है, हम यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक। चलो एक संकरण करा के देख लेते हैं, ठीक है। हमने बोला जो जनक है, हमने बोला जनक है हमारे पास, यानी कि पेरेंट है हमारे पास, ठीक है, कि एक लंबा पौधा था, ठीक है, उसका संकरण किसके साथ हुआ, बौने पौधे के साथ हुआ, ठीक है। लंबे पौधे का संकरण किसके साथ हुआ, बौने पौधे के साथ हुआ, ठीक है। लंबे पौधे में हमने क्या बोला, हमारे पास कैपिटल टी कैपिटल टी और जो बौने था उसमें small T small T. Mendel ji के हिसाब से यही थे सीन वहां पे, है ना। चलो ठीक है, अब इन दोनों का क्या हुआ, युग्मक बनाए गए, इनका यहाँ पर युग्मक बनाया गया, ठीक है। तो युग्मक बनाया गया तो युग्मक भाई क्या मिला हमें, कैपिटल टी मिला, ये स्मॉल टी मिल गया, युग्मक बन गया। अब इसका क्या हुआ, इसका संकरण कराया, लो जी संकरण करा देते हैं इसका। अब जब संकरण कराया तो संकरण करा के हमें क्या मिल गया यहाँ पे, कैपिटल टी और स्मॉल टी मिल गया। यहाँ पे क्या मिला, कैपिटल टी स्मॉल टी मिल गया। अब यहाँ पे क्या हुआ भाई, जो पहली क्या थी एफ वन जनरेशन थी, जो एफ वन जनरेशन थी, पहली पीढ़ी थी, तो पहली पीढ़ी में क्या हुआ, लंबा पौधा मिला हमें, ठीक है। ये क्या है, ये लंबा पौधा है। तो पहली पीढ़ी में क्या मिला हमें यहाँ पर, लंबा पौधा मिला, ठीक है, जो क्या था, एक जनक का लक्षण था, किसका, इस वाले का, ठीक है। लेकिन उसका क्या हुआ, वो तो छिप गया है ना, उसने अपने आप को छुपा दिया। तो इसका मतलब ये जो लंबा पौधा था जिसने अपने आप को दिखाया वो क्या था भाई, प्रभावी अलील था। और जो यहाँ पे छिप गया, ठीक है, जो अपने आप को नहीं दर्शा पाया, किसमें, एफ वन पीढ़ी में, एफ वन जनरेशन में, वो क्या था, अप्रभावी अलील था। क्लियर इतनी बात है ना, ठीक है। चलो इसमें यहां तक इतना था, ओके। चलो अब इसको पढ़ लेते हैं कि एक जीन की वंशागति, हम्म, इसको देख लेते हैं। तो मेंडल ने वंशागत के अध्ययन के लिए एक प्रयोग में मटर के लंबे तथा बौने पौधे का संकरण किया। हमने अभी यहाँ पर देखो यही बात करी है, लंबा और बौना पौधा। इस प्रयोग द्वारा एक जीन का अनुवांशिक अध्ययन किया गया, ठीक है। इस संकरण से उत्पन्न बीजों को उगाकर उन्होंने प्रथम संकर पीढ़ी के पौधे प्राप्त किए। यहाँ पर एफ वन जनरेशन मिली हमको, ठीक। इस पीढ़ी को प्रथम संतति पीढ़ी यानी कि फीलियल प्रोजेनी या फिर एफ वन कहा जाता है, जिसे मैंने प्रथम पीढ़ी लिखा है, ठीक है। चाहे प्रथम पीढ़ी बोल दो, प्रथम संतति पीढ़ी बोल दो, फीलियल ये बोल दो प्रोजेनी, या एफ वन बोल दो, सब बराबर है, ठीक है। चलो इसके आगे क्या है भाई, मेंडल ने देखा जो एफ वन पीढ़ी थी उसमें सभी पौधे लंबे थे। एफ वन में क्या था, सभी पौधे लंबे थे, अर्थात अपने लंबे जनक के समान थे सारे के सारे। लंबा जनक कौन था, ये था कैपिटल टी कैपिटल टी। कोई बौना पौधा नहीं था, क्यों, क्योंकि जो बौना था, ठीक है, जो अप्रभावी जीन था वो क्या था, छुप गया था। हम्म इसी प्रकार के परिणाम अन्य विशेष विशेषकों वाले संकरण प्रयोगों में भी पाए गए। उन्होंने देखा कि एफ वन में दो में से एक जनक वेफ लक्षणों की ही अभिव्यक्ति होती है, दूसरे जनक जो है, जो बचे हुए लक्षण है उसको प्रकट नहीं करता है, ठीक है। दूसरा जनक अपने लक्षण प्रकट नहीं करता है, सिर्फ एक ही जनक करता है, ठीक। फिर मेंडल ने क्या किया, जो एफ वन के सभी लंबे पौधे थे उनकी स्वयं परागित किया, उनको मतलब स्वयं परागण किया उनका, जो अगर कैपिटल टी स्मॉल टी आया है, ठीक है, तो इसको कैपिटल टी स्मॉल टी से ही मल्टीप्लाई कर दिया, संकरण करा दिया इन दोनों का, ठीक है। जो आया कैपिटल टी स्मॉल टी उसको आपस में ही क्या करा दिया, क्रॉस करा दिया, ठीक है। और उसे देख के क्या हुआ, आश्चर्य हो गया उनको कि जो एफ टू पीढ़ी आई थी, इन दोनों का क्रॉस कराने के बाद जो एफ टू पीढ़ी आई तो ये जो F2 पीढ़ी थी इसमें क्या हुआ भाई, कुछ बौने पौधे बन गए थे। क्या हो गया था इसमें, कुछ बौने पौधे बन गए थे F2 में। जो लक्षण F1 पीढ़ी में नहीं देखा गया वो अब प्रदर्शित हो गया। ठीक है, जो पहली पीढ़ी में छुप गया था लक्षण वो हमको दूसरी पीढ़ी में दिखाई दे गया। जो पहली पीढ़ी में आया था ना, ठीक है, ठीक है, उसको जब खुद क्या किया गया, जब खुद क्या किया, स्वपरागण यानी कि सेल्फ पॉलिनेशन किया गया, सेल्फ क्रॉस किया गया, तो क्या हुआ कि F2 में बौने पौधे दिख गए। बौने पौधे का अनुपात कुल F2 पौधे का 25% था, ठीक है, जबकि पिचहत्तर पर, सेवेंटी फाइव परसेंट पौधे लंबे थे। अगर हम लंबे पौधों की बात करते हैं इन दोनों का क्रॉस करा के, तो लंबे पौधे कितने थे, तो लंबे पौधे हमको कितने मिल गए, लंबे हमें मिले 75%, ठीक है, और बौने कितने मिले, बौने मिले हमें 25%, तो टोटल तो अपना 100% हो गया है ना। ठीक है, चलो अब आता है हमारे पास एकल संकर क्रॉस और द्विसंकर क्रॉस, यानी कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस और डाईहाइब्रिड क्रॉस। ठीक है, चलो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। हम्म, तो भाई एकल में क्या होता है, जब एक जोड़ी, जब एक जोड़ी विपर्यासी, जब एक जोड़ी विपर्यासी लक्षणों के मध्य के मध्य क्या हो रहा है, संकरण होता है, संकरण होता है, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है, एकल संकर क्रॉस कहलाता है। क्या कहलाया वो, एकल संकर क्रॉस। फिर अगर मैं द्विसंकर क्रॉस की बात करती हूँ तो यहाँ पर क्या होता है, जब दो जोड़ी विपर्यासी लक्षणों, लक्षणों के मध्य क्या हो रहा है, संकरण, संकरण होता है या कराया जाता है, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है, द्विसंकर क्रॉस कहलाता है। ठीक है, यहाँ पर देखो एक जोड़ी है, ठीक है, वहां पे दो जोड़ी है, अंतर इतना है। चलो अगला देखते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लेते हैं, चलो हम एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, चलो एग्जाम्पल से समझो इसको। तो एग्जाम्पल लेते हैं, क्या लेते हैं, पौधे की ऊंचाई जो मेंडल जी ने लिया था उसमें से एक उठा लेते हैं, पौधे की ऊंचाई उठाते हैं। चलो यहाँ पर ये लो जी, पौधे की ऊंचाई, ठीक है। तो ये जो पौधे की ऊंचाई है ये उनके हिसाब से क्या है, लक्षण है, ठीक है, ये क्या था, लक्षण है, है ना, हमने लास्ट क्लास में बात करी थी। हम्म, यहाँ लक्षण है। यहाँ किसका एग्जाम्पल लेते हैं हम, <clears throat> यहाँ बीज का रंग लेते हैं, बीज का रंग, ये भी क्या था, ये भी लक्षण है, ठीक है, बीज का रंग, ठीक है। और दूसरा क्या, बीज की आकृति, ये दोनों लक्षण थे, ठीक है, ये दोनों के दोनों लक्षण थे जो मेंडल जी ने बताए थे। फिर अगर हम पौधे की ऊंचाई के बारे में बात करते हैं तो हमने बोला था एक लंबा पौधा था, एक बौना था, है ना, लंबा था और दूसरा क्या था, बौना था, ठीक। लंबे पौधे में क्या था, कैपिटल टी कैपिटल टी, बौने में था स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है, ये दोनों चीजें थी। ये दो क्या थे, यहाँ पर, यहाँ पर क्या था भाई, दो प्रवृत्तियों में संकरण कराया गया, ठीक है, दो प्रवृत्तियों में यहाँ पर संकरण कराया गया। अब यहाँ पे क्या है, ये मेंडल के प्रथम नियम यानी प्रभाविता में लागू होता है। यहाँ पर ये जो मेंडल का पहला नियम था वहां पर लागू होता है ये, ठीक है, लागू होता है वहां पर, ठीक है। चलो ये क्या है, ये लक्षण है इसके, ठीक। वहीं अगर मैं यहाँ बीज का रंग और आकृति की बात करती हूँ तो रंग हमने क्या बोला वहां पे पीला था, ठीक है, पीला और क्या था, क्या पीला था, ठीक है, और हरा था, ठीक है, पीला और हरा था, ठीक। ये क्या है, ये इसका क्या है, लक्षण है, ठीक है। वहीं आकृति की बात करते हैं तो ये क्या है, गोल थी आकृति, झुर्रीदार थी, झुर्रीदार। अब ये कहाँ दिखती है हमको, ये हमको मेंडल जी के स्वतंत्र अपव्यूहन नियम में दिखती है, ठीक है, जहां पे क्या है, विप्रयासी लक्षणों में संकरण कराया जाता है, ठीक है, यहाँ पे ऐसा होता है। तो यहाँ पर सबको समझ में आ गया कि भाई यहाँ पे दो जोड़ी विप्रयासी लक्षण होते हैं और यहाँ पर एक जोड़ी होता है। देखो दो है ना, यहाँ पे बीज का रंग और आकृति दो है। यहाँ क्या है लक्षण, सिर्फ पौधे की ऊंचाई है, ठीक है। चलो जी ठीक है। अब आता है मेंडल का प्रथम नियम। हम मेंडल के प्रथम नियम की बात करते हैं, हम्म, तो यहाँ एक लक्षण लेते हैं हम, ठीक है, इसको हम और क्या बोल सकते हैं, ये जो होता है मेंडल का प्रथम नियम, इसको क्या बोलते हैं, प्रभाविता का नियम, यानी कि लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है। यहाँ क्या होता है, अगर हम इस मेंडल के प्रथम नियम की बात करते हैं तो यहाँ एक लक्षण लिया, ठीक है, यहाँ क्या हुआ, यहाँ एक लक्षण लेते हैं, चलो लक्षण लिया, ठीक है, कौन सा लक्षण लिया, पौधे की ऊंचाई, पौधे की ऊंचाई की बात करते हैं। देखो ये चीजें एक एक वर्ड में लिख के इसलिए समझाती हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो बिल्कुल भी समझने में किसी भी चीज को, इसलिए मैं एक एक शब्द यहाँ पे लिख देती हूँ। तो हमने यहाँ पे पौधे की ऊंचाई ली, ठीक है, लेकिन अगर हम इसकी क्या, लेकिन अगर इसकी ट्रेट की बात करते हैं, यहाँ पर इसकी ट्रेट की बात की जाए, ठीक है, ट्रेट की बात करेंगे तो क्या है, ये अलग अलग होगी, ठीक है, अलग होगी, ठीक है। क्यों भैया, लंबे पौधे की बात करेंगे, लंबा पौधा, ठीक है, लंबे पौधों की बात करेंगे तो क्या है, कैपिटल टी कैपिटल टी आ जाएगा, ठीक है। और वही बौने पौधे की बात करेंगे, बौने पौधों की, तो बौने पौधों में क्या मिलेगा आपको, स्मॉल टी स्मॉल टी मिल जाएगा। अब यहाँ पर जब इसके युग्मक बनाओगे आप, हम इसके युग्मक बनाएंगे, क्या मिला, कैपिटल टी, ठीक है, यहाँ क्या मिला, स्मॉल टी मिल गया, ठीक है। युग्मक में क्योंकि एक ही आ जाता है, फिर इन दोनों का क्या हुआ, संकरण हुआ। यहाँ पर संकरण हुआ तो हमें कैपिटल टी और स्मॉल टी मिला, यानी कि ये क्या है, इसकी एफ वन जनरेशन, यानी कि एफ वन पीढ़ी है ये, ठीक है। यहाँ पर क्या है इसका, फिर हम क्या कराएंगे, यहाँ पर, यहाँ पर हमको क्या मिला, ये लंबा पौधा मिला, ठीक है, लंबा पौधा। अब हमने क्या बोला है कि भैया जो एफ वन जनरेशन आती है उसका हम सेल्फ क्रॉस कराते हैं, ठीक है, यानी कि स्वयं परागण कराते हैं। तो ये जो मिला है हमको यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी, इसका क्या कराएंगे हम, स्वयं परागण, ठीक है, इसका क्या कराएंगे, स्वयं परागण कराते हैं। चलो, तो जब स्वयं परागण कराएंगे तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पे, capital T small T, capital T small T, capital T small T, capital T small T. यहाँ क्या हो रहा है, स्वयं परागण हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। इन दोनों का कराया। अब जब इन दोनों का कराया तो अपने को क्या मिला, इसका युग्मक बनाएंगे पहले हम। हम्म, अब जब इसके युग्मक बनाओगे तो मुझे बताओ इसके युग्मक कैसे बनेंगे, बताओ इसके युग्मक कैसे बन जाएंगे। हम्म, तो भाई युग्मक कैसे मिलेंगे, दोनों अलग-अलग बनेंगे, है ना। कैसे मिलेंगे युग्मक, ये अलग हो गया कैपिटल टी, ये हो गया अलग हो गया, है ना, ये युग्मक बने। सेम यहाँ भी ऐसा ही होगा, कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है, अलग-अलग बनेंगे। चलो इनका क्रॉस करवाते हैं, ब्लू कलर लेते हैं, चलो क्रॉस कराया पहले इसका, इससे कराया, और इसका किससे कराएंगे हम, इससे कराया। दूसरा कलर ले लेते हैं ताकि दिक्कत ना हो। इसका इससे कराया, इसका इससे कराया। चलो अब जब ब्लू से हमने जो कराया है पहले वो देख लेते हैं, है ना। तो इसका कैपिटल टी आ गया, कैपिटल टी का कैपिटल टी के साथ हुआ, ठीक, और दूसरा स्मॉल टी का स्मॉल टी के साथ हुआ, ठीक है, दो ये आ गए। अब रेड कलर वाला उठाते हैं हम, ठीक है। ये जो रेड कलर वाला है ये क्या कैपिटल टी का कैपिटल टी के साथ हुआ, स्मॉल टी का स्मॉल टी के साथ हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, हम्म, यहाँ पर क्या हुआ बताओ, हाँ क्या हुआ यहाँ पर भाई, कैपिटल टी कैपिटल टी, ठीक है, ये कैपिटल टी इस कैपिटल टी के साथ आ गया, और ये वाला जो कैपिटल टी था दोबारा से किसके साथ आ गया, हम्म, सब गड़बड़ हो गया, फिर से बनाते हैं, रुको फिर से बनाते हैं इसको, ठीक है, फिर से बनाते हैं, रुको। पहले हम उठाते हैं ब्लू कलर, ठीक है। तो इस ब्लू कलर को जब उठाते हैं तो इसका पहले कराएंगे हम किसके साथ, कैपिटल टी के साथ। लो अलग अलग कलर से उठाते हैं, ठीक है। तो इसका कैपिटल टी और कैपिटल टी हो गया, ठीक है, ओके। अब इसी कैपिटल टी का क्या कराएंगे हम, इसी कैपिटल टी का किसके साथ कराएंगे हम, हम्म किसके साथ कराएंगे बताओ, स्मॉल टी के साथ, इसके साथ, ठीक है। आ गया हमारा कैपिटल टी स्मॉल टी आ गया, चलो मान लेते हैं। अब उठाया रेड कलर। अब ये जो स्मॉल टी है इस स्मॉल टी का किसके साथ होगा, कैपिटल टी के साथ, इसके साथ, यानी कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर इसका किसके साथ होगा, इसके साथ, यानी कि स्मॉल टी और स्मॉल टी। अभी ठीक हो गया, पहले गड़बड़ हो गई थी सारी। तो हमको क्या मिला यहाँ पे, हमको मिला क्या, देखो टी क्या है भाई, इस हिसाब से लंबा पौधा है, ये क्या है, लंबा पौधा है, ये क्या है, लंबा पौधा, क्योंकि कैपिटल टी है। लेकिन ये क्या हो गया, ये बौना पौधा हो गया है, ठीक है, क्योंकि इसमें दोनों क्या है, स्मॉल टी स्मॉल टी आ गया, ये बौना हो गया और ये तीनों लंबे हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि हमको क्या मिला, जीनोटाइप। अगर यहाँ हम जीनोटाइप की बात करते हैं, जीनोटाइप यानी कि जो जीन्स के बारे में हम बात करते हैं, तो जीनोटाइप हमको क्या मिला, capital T capital T capital T capital small T और स्मॉल टी स्मॉल टी, ये तीन तरीके के मिल गए हमको, ठीक है। कैपिटल टी कैपिटल टी ये दोनों एक से मिले और ये एक, तो तीन हो गया। इसका मतलब ये क्या बना, one is to two is to one बना, ठीक है, इसका ये बना। अभी वही इसके मैं फिनोटाइप की बात कर देती हूँ कि अगर मैं फिनोटाइप की बात करती हूँ तो फिनोटाइप क्या मिला हमको, थ्री इज टू वन मिला। क्यों? क्योंकि ये तीनों लंबे थे और एक क्या था, ये छोटा था, ठीक है, ओके। तो देखो प्रभाविता का नियम की अगर हम बात करते हैं, हम्म, तो अगर हम प्रभाविता का नियम की बात करते हैं तो ये क्या है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, तो लक्षणों का निर्धारण, ठीक है, लक्षणों का निर्धारण कारक, कारक क्या है कि भाई कारक को पहले फैक्टर बोला जाता था, कारक यानी फैक्टर, ठीक है, जिसको आज क्या बोलते हैं हम, जीन बोलते हैं, ठीक है, जिसको आज क्या बोलते हैं, जीन बोलते हैं। तो ये जो लक्षणों का निर्धारण कारक नाम विविक्त इकाइयों द्वारा होता है, ठीक है, कर्क जोड़ों में होता है। यदि कारक जोड़ों के दो सदस्य असमान हो तो इनमें से एक दूसरे कारक पर क्या होता है, प्रभावी हो जाता है, ठीक है, कि भाई अगर दो सदस्य असमान हैं, ठीक, जैसे हमने कैपिटल टी और स्मॉल टी का एग्जाम्पल लिया, ये दोनों क्या है, असमान है, अलग एक दूसरे से। तो हमने यहाँ पर क्या देखा था, ये जो कैपिटल टी है ये क्या है, इस पे प्रभावी है, ये अपना असर दिखाता है, और बेचारा टी क्या होता है, ये अप्रभावी हो जाता है, यानी कि छुप जाता है। हम्म? अर्थात एक प्रभावी और दूसरा अप्रभावी, यही हुआ। देखो कैपिटल टी प्रभावी हो गया और स्मॉल टी क्या हो गया, अप्रभावी हो गया। हम्म? तो भाई जब F1 में F1 जनरेशन आती है, यानी कि अपनी पहली जनरेशन आती है, ठीक है, पहली पीढ़ी, तो वहां पर केवल एक जनक लक्षण का प्रकट होना, यानी कि वहां पर जो एक जनक होता है जो अपने लक्षण को प्रकट करता है, हम्म, और F2 में क्या है, दोनों जनक लक्षणों को प्रकट करते हैं, ठीक। यहाँ पर इनका प्रकट होना क्या है, प्रभाविता के नियम के द्वारा समझाया जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर जब F2 जनरेशन में, यानी कि F2 पीढ़ी में, ये दोनों के दोनों क्या करते हैं, अपने आप को दिखाते हैं कि हाँ भैया, जो अप्रभावित है वो भी कहता है मुझ में भी दम है, ठीक है, अकेले तुम ही नहीं हो, सिर्फ पहली पीढ़ी में तुम छाए हुए थे, लेकिन यहाँ पर हम भी कुछ हैं, हमें भी कम मत समझो, ठीक है। तो वो क्या करता है, ये अपना आप को शो करता है, और ये हम किसे दिखा सकते हैं, प्रभाविता के नियम के द्वारा दिखा सकते हैं, ठीक। अब इससे ये भी स्पष्ट होता है कि F2 में थ्री इज टू वन का अनुपात क्यों पाया जाता है। चलो जी, हम्म, ठीक है। तो प्रभाविता का नियम यानी कि लॉ ऑफ डोमिनेंस की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने क्या बोल दिया कि भाई सदस्य, दो सदस्य जो होते हैं, ठीक है, दो सदस्य होते हैं, इसको ऐसे समझो, ये दो सदस्य हैं, ठीक है, ये दो सदस्य क्या है, असमान है, असमान है, ठीक है। यानी कि मैंने क्या बोला, एक क्या है कैपिटल टी, एक क्या है स्मॉल टी, ठीक है, ये है एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी है। अब यहाँ पर हमने क्या बोला, ये जो दोनों सदस्य हैं इनमें से पहला वाला प्रभावी था, इसको ऐसे समझो, है ना, पहला वाला प्रभावी था और दूसरा क्या था, अप्रभावी था, हम्म, ये था, ठीक है, हमारे मेंडल जी के हिसाब से। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जब F1 जनरेशन आई, यानी कि F1 पीढ़ी की बात करते हैं हम, यहाँ पर जब F1 पीढ़ी आई तो यहाँ पर क्या हुआ, सिर्फ एक जनक, सिर्फ एक जनक क्या करता है, अपने आप को दिखाता है, ठीक है, सिर्फ एक ही जनक क्या करता है, अपने आप को दिखाता है एफ वन पीढ़ी में, और वो क्या होता है, वो होता है प्रभावी। ठीक है, वहीं जब हम एफ टू पीढ़ी की बात करते हैं, जब हम एफ टू पीढ़ी में आते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एफ टू पीढ़ी में क्या होता है, ये दोनों के दोनों, दोनों ही क्या करते हैं, अपने को दिखाते हैं या दर्शाते हैं। ठीक है, ये क्या करते हैं, अपने को दिखाते हैं या बोलो कि दर्शाते हैं खुद को। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये जो प्रभावी है ये भी खुद को दिखाएगा, ठीक है, खुद को दिखाएगा तो दिखाएगा, लेकिन जो अप्रभावी है कहीं ना कहीं छोटे से रेशियो में खुद को दिखा देगा, और वो रेशियो क्या आता है हमारे पास, थ्री इज टू वन का। ठीक है, यानी कि तीन तो लंबे बन जाएँगे, कैपिटल टी लंबे वाली को दिखा रहे थे और स्मॉल टी बौने को दिखा रहे थे, तो तीन तो लंबे बन गए, है ना, लंबा पौधा, और एक क्या बन गया, बौना। यही बात हो रही है, है ना। तो यहाँ पर जो प्रभाविता का नियम है वो यही है। चलो अब आता है पृथक्करण का नियम। पृथक्करण देखो अपने आप ही बता रहा है, पृथक करना, अलग करना, ठीक है, सेग्रीगेशन करना। तो यहाँ पे क्या सीन होता है कि इस नियम के अनुसार युग्मकों के निर्माण के समय लक्षणों को प्रदर्शित करने वाले कारक, कारक मैं हर बार बताती हूँ क्या होते हैं, फैक्टर, ठीक है, जो कि पहले बोला जाता था और आज इनको जीन बोला जाता है। हम्म, तो ये कारक क्या है, स्वतंत्र होकर युग्मकों में जाते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जोड़ों में से एक ही कारक युग्मक में जाता है। ठीक है, देखो इसको कैसे समझेंगे, ये देखो। अब ये जो यहाँ पर जानने वाली बात ये है कि ये जो पृथक्करण का नियम है इसको शुद्धता का नियम भी कहते हैं। हम्म, इसको क्या बोला हमने, शुद्धता का नियम। ठीक है, अब हम यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं कि युग्मकों के निर्माण के समय लक्षणों को प्रदर्शित करने वाले कारक स्वतंत्र होकर युग्मकों में जाते हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पर हमने क्या बोला, हमने एक लंबा पौधा लिया था, एक बौना पौधा लिया था। हम्म, ये क्या है, लंबा पौधा। ठीक है, यानी कि हमारा क्या हो गया यहाँ पे, कैपिटल टी कैपिटल टी। ठीक, एक क्या है हमारे पास, बौना पौधा, बौना पौधा। ठीक है, इसका क्या था हमारे पास, स्मॉल टी स्मॉल टी। ठीक है, ये था। चलो अब इसके ऊपर क्या है, हम क्या बात कर रहे हैं, युग्मकों के निर्माण के समय लक्षणों को प्रदर्शित करने वाले कारक। अब इसके ऊपर क्या मौजूद है, दोनों के ऊपर कारक मौजूद है। ठीक है, अब ये क्या है, ये हमारे जनक है। ठीक है, ये क्या है, जनक है। अब इसके युग्मक बनाते हैं हम।
चलो इसके युग्मक बना देते हैं। तो युग्मक बने तो क्या बने, टी बना, टी बना, ठीक है। इसके बनाएंगे तो क्या बनेगा, स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। ये अपने आप को इस तरीके से कर लेगा, ठीक। अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे क्या होगा, युग्मक देखो कैसे बनते हैं, युग्मक की बारी आ जाएगी अब। तो युग्मक क्या बने हमारे, यहां से हम एक को ले सकते हैं, है ना। हमने क्या बोला, ये क्या है, समयुग्मजी है ये, ठीक है। ये क्या है, समयुग्मजी, तो कैपिटल टी आ गया, समयुग्मजी है ये, ठीक है। दोनों के दोनों, ये दोनों के दोनों क्या है, ये भी और ये भी, दोनों एक ही है। हम्म? अगर अलग अलग होते कि या स्मॉल टी होता तो ये क्या होता, विषम युग्मजी होता। तो यहाँ पर देखो, जब हमने हमारे पास समयुग्मजी हैं तो हम दो के बदले एक टी ले सकते हैं, ठीक। इधर भी ऐसा कर सकते हैं कि भाई दो के बदले हम क्या ले रहे हैं, एक टी ले रहे हैं, ठीक है। अब जब इन दोनों का क्या कराएंगे हम, संकरण कराएंगे भाई, क्रॉस करवाएंगे, तो क्या मिला हमको, कैपिटल टी और स्मॉल टी मिल गया, ठीक है। क्या मिल गया हमको, कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है। अब युग्मकों में जो कारक यानी कि जो जीन है, ठीक है, यानी कि जो अलील है, वो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पृथक पृथक होते हैं, ठीक है, पृथक पृथक होते हैं, यानी कि वियोजित, ठीक है। यहाँ पर एफ वन जनरेशन की बात चल रही है जब, ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या कहलाएगा, वियोजन का नियम, वियोजन का नियम कहलाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ये पृथक पृथक होंगे, अलग अलग होंगे, ठीक है, अलील, इस वजह से टी, कैपिटल टी पे अलग, स्मॉल टी पे अलग, ठीक है। चलो जी इसके आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर, यहाँ पर चलो एक और देखते हैं कि हमने क्या बोला, एक और देखते हैं कि लंबा पौधा था, लंबा पौधा जिसके पास क्या है भाई, कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है। अब इसको बौने पौधे, ये कैपिटल टी स्मॉल टी ये वाला जो है इसकी बात कर रहे हैं, हम्म, ये वाला, ये क्या बना था, लंबा पौधा बना था ये, ठीक है, क्या बना था ये, लंबा पौधा बना था, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हमने क्या बोला था कि जो एफ वन जनरेशन होती है वहां पे सिर्फ एक अपने आप को प्रदर्शित करता है, दूसरा क्या होता है, छुप जाता है। अब इसी को हमने क्या कराया, इस लंबे पौधे को हमने क्या किया, बौने पौधे के साथ क्या कर दिया, क्रॉस करा दिया। तो ये क्या है हमारा बौना पौधा, ठीक है, ये बौना पौधा आ गया। इसका मतलब यहाँ क्या है, स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। ये लंबे पौधे में क्या था हमारे पास, कैपिटल टी और स्मॉल टी। अब यहाँ पर फिर से युग्मक बनेंगे, हम्म यहाँ पर क्या होंगे, फिर से युग्मक बनेंगे। चलो जी, युग्मक बनेंगे, कैसे बनेंगे, वही उसी तरीके से कि भाई कैपिटल टी आ गया है ना, क्या है ये कैपिटल टी, और ये क्या हो गया स्मॉल टी। तो ये क्या हो गए, यहाँ विषम युग्मजी हो गए क्योंकि यहाँ दो अलग अलग है, ठीक। अब इसका लेंगे हम, हम्म, ये क्या बनेगा, स्मॉल टी और स्मॉल टी बनेगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या है, देखो यहाँ दोनों समयुग्मजी हैं, यहाँ विषम युग्मजी हैं, है ना। तो अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर वियोजन का नियम लागू नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पर वियोजन का नियम लागू नहीं होगा, ठीक है। तो देखो इसमें क्या है, संतति क्या बनेगी, शुद्ध संतति बनेगी इसमें। कैसे भाई, आ, इसकी इससे करा दिया आपने, क्या बना, कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर ये वाला जो था इसकी किससे कराई, इससे कराई, क्या बना, हम्म, हाँ सही तो है, हाँ ऐसे बन गया दो, ठीक। अब दूसरे कलर से दोनों दूसरे दिखा देती हूँ, ग्रीन उठाते हैं, ठीक है। अब जो ये वाला है इसकी किससे कराई, इससे कराई, क्या बना अपने पास, हाँ कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है। अब ये वाला है इसकी इससे कराई, क्या बना, स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक। यानी कि यहाँ पर हमारे पास क्या है, दो तो कैपिटल टी और स्मॉल टी है और एक स्मॉल टी और स्मॉल टी है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें जो संतति बनेगी वो शुद्ध होगी, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, वियोजन का नियम लागू नहीं होगा, ठीक है ना, ठीक है। चलो इतना क्लियर सबको है ना। हम्म, अब आता है स्वतंत्र अवयोजन का नियम, ठीक है। स्वतंत्र अवयोजन का नियम की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, ये द्विसंकर क्रॉस का पालन करता है, पालन करता है, ठीक है। अब यहाँ पर द्विसंकर क्रॉस में क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, दो जोड़ी, दो जोड़ी क्या होते हैं, विप्रयासी लक्षण, ठीक है, लक्षण, ठीक है। कौन से लक्षण, चलो बीज की बात करते हैं, है ना। तो बीज में क्या देखा था हमने, आकार और रंग देखा था, ठीक है। किसकी बात करते हैं हम, बीज की बात करते हैं। बीज में क्या देखा था, आकार देखा था एक तो, है ना, बीज का आकार और बीज का रंग, ये दो चीजें हमने देखी थी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर स्वतंत्र अवयवन का नियम की जब मैं बात कर रही हूँ तो यहाँ पर क्या चीज आती है कि ये क्या है, दो जीन की वंशागति होती है। क्या है ये, दो जीन की वंशागति होती है। और ये क्या करते हैं अपने, ये अपने अलग-अलग, ये क्या करते हैं अपने अपने लक्षण प्रकट करते हैं, प्रकट करते हैं, ठीक है। दो जीन की वंशागति होती है यहाँ पर, क्योंकि दो विरपियासी लक्षण है, यानी कि दो जीन की वंशागति, ठीक है। और ये दोनों क्या करते हैं, अपने अपने लक्षण, अलग-अलग लक्षण को प्रकट करते हैं यहाँ पे, ठीक है। <coughs> इतनी बात क्लियर? हम्म, चलो जी ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। हम्म, अब यहाँ पे क्या है, जब मैंने यहाँ पर बीज की बात करी है, यानी कि आकार और रंग के बारे में बात करी है, तो चलो थोड़ा सा जान लेते हैं। हम्म, चलो पहले लेते हैं हम जनक। ध्यान से देखना, इसको कहीं नहीं जाना है, ठीक है। जनक लेते हैं पहले। तो जनक हमने क्या लिया, जनक हमने लिया भैया पीला और गोल बीज। क्या है ये? पीला और गोल बीज, ठीक है, पीला और गोल बीज है ये, ठीक। दूसरा बीज कैसा लिया हमने? झुर्रीदार, ऐसे, ठीक है। ये क्या है? झुर्रीदार हरा बीज, हरा है और क्या है? झुर्रीदार है, ठीक है। अब हमने क्या बोला कि भाई नियम के हिसाब से ये क्या है? ये है प्रभावी, ये है प्रभावी, ठीक है। और वो क्या है? अप्रभावी, अप्रभावी, ठीक है ना, ठीक है जी, मान लेते हैं। अब जब ये प्रभावी है, वो अप्रभावी है, इसका मतलब यहाँ पे क्या आएगा? Capital R capital R capital Y capital Y, है ना। हमने कैपिटल चीज को, कैपिटल टी को क्या बताया था कि वो क्या है? प्रभावी होता है, ठीक है। तो उधर क्या जाएगा अपने पास? Small R small R small Y small Y, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो स्मॉल स्मॉल थे उनको क्या बोला था? वो अप्रभावी होते हैं, ठीक है। और जो कैपिटल है हमने क्या बोला था? वो प्रभावी होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जब इसके युग्मक बनेंगे तो देखो कैसे बनेंगे। चलो युग्मक बनाते हैं इसके, है ना। अब बारी आई युग्मक की। अब जब युग्मक बनाएंगे तो कैसे या कैसे बनेंगे, देखो आर वाई आ गया एक में, इसमें भी आर वाई आ गया, दोनों इक्वली आ, आ गए। बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे कैसे बनेंगे, यहाँ पे भी देखो स्मॉल आर स्मॉल वाई आ गया, स्मॉल आर स्मॉल वाई आ गया, ठीक है। दोनों इस तरीके से क्या हो गया, डिवाइड हो गए। हम्म, अब जब हमने क्या बोला, ये दोनों क्या है, समयुग्मजी हैं, ये भी और वो भी। तो यहाँ से हम एक एक ले सकते हैं सिर्फ। हम्म, तो यहाँ से हमको क्या मिला, कैपिटल आर और कैपिटल वाई, ठीक। यहाँ से क्या मिला हमको, small R small Y, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या करेंगे हम, इनका संकरण कराएंगे। यहाँ पर इनका क्या करा दिया हमने, संकरण करा दिया। लो इनका संकरण कराया, हमको क्या मिला, capital R small R capital Y small Y, ठीक है, ये मिला हमको। हम्म, ये क्या मिला हमको, ये मिला हमको गोल और पीला बीज। क्या मिला हमको, ये गोल और पीला बीज मिला हमको, ठीक है। किसमें मिला हमको, एफ वन पीढ़ी की जब बात कर रहे हैं, ये क्या है, एफ वन पीढ़ी, ठीक है, एफ वन पीढ़ी की बात कर रहे हैं। तो हमने कैसे मिला कि भाई हमने क्या बोला कि यहाँ पर ये पृथक पृथक है, ठीक है। यहाँ दिखा देती हूँ, देखो अगर हम पृथक पृथक बोला ना हमने, इस तरीके से है ये, है ना, एक तो ये रहा कि इस तरीके से, ये क्या है, कैपिटल आर आ गया यहाँ पर, फिर भी जगह कम रह गई ना समझाने के लिए, इस तरीके से एक ये आ गया, ये आ गए, ठीक है, ये इस तरीके से आ गए। अब इसके ऊपर क्या हमने क्या बोला है, पृथक पृथक होंगे, हम्म, अलग अलग होंगे, ठीक है ना। हम्म, किस कलर से लिखे, किस कलर से लिखे, चलो अब जब बात कर रहे हैं तो यहाँ क्या क्या कैपिटल आर आ गया, स्मॉल आर आ गया, ठीक, यहाँ कैपिटल वाई आ गया और स्मॉल वाई आ गया। तो इस तरीके से क्या है, ये पृथक पृथक है, अलग अलग है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये इस तरीके से आपका आ गया है। हम्म, अब क्या हुआ, अब यहाँ पर जब हमको capital R small R capital Y small Y मिला है, तो यहाँ पर अब एफ टू जनरेशन यानी कि एफ टू पीढ़ी लाने के लिए इनका क्या कराएंगे हम, स्वपरागण कराएंगे इसका। हम्म, चलो यहाँ लिख देते हैं, हम्म, क्या करा रहे हैं हम, स्वपरागण, ठीक है, किसका कराएंगे, capital R small R capital Y small Y, इसका हम स्वपरागण कराएंगे, ठीक है, ठीक है जी, स्वपरागण करा देते हैं। चलो हम्म, तो जब इसका स्वपरागण कराएंगे तो किसमें देखा जाएगा इसको, तो यहाँ पर जब स्वपरागण कराएंगे तो हम इसको इस तरीके से क्रॉस बना के भी देख सकते हैं, लेकिन इसका एक और तरीका है, इसको देखने का एक और तरीका है, कौन सा है वो, पुनेट वर्ग, ठीक है, पुनेट वर्ग, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो स्वपरागण कराया जाएगा वो इस पुनेट वर्ग में करा के हम इसका सही सा जवाब ढूंढेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम क्या ढूंढेंगे, मतलब ऑलरेडी ढूंढ चुके हैं, ठीक है, इसको हम यहाँ पर बनाएंगे और सीखेंगे हम पुनेट वर्ग को बनाना, इसका स्वपरागण करा के। हम्म, चलो, तो यहाँ पर अगर मैं पुनेट वर्ग की बात करती हूँ तो ये पुनेट वर्ग जो है कौन लाया था, रेजिनोल्ड, रेजिनोल्ड क्या, सी पुनेट, सी पुनेट, ठीक है, ये लेकर आए थे। ओके, रेजिनाल्ड सी पुनेट जो है इनके नाम पे क्या दिया गया था, ये पुनेट वर्ग यानी कि पुनेट स्क्वायर दिया गया था। चलो सीखते हैं बनाना। तो हमारे पास क्या आया, हमारे पास आया था कैपिटल आर स्मॉल आर, ठीक है, capital R small R capital Y small Y, ये चीज हमारे पास आई थी। चलो इसको पुनेट स्क्वायर में रखते हैं, ठीक है, चलो बनाते हैं। ठीक है, चलो एक लाइन ऐसे आ गई, हम्म, कितनी लाइनें खींचेंगी, दो ये आ गई और तीसरी ये आ गई, ठीक। अब एक ये आ गई, दूसरी ये आ गई, तीसरी ये आ गई और एक और आ जाएगी इस तरीके से, ठीक है, ओके। तो ये क्या बन गया हमारा, ये बना है हमारा चेस बोर्ड। इस पे हम capital R small R capital Y small Y से चेस खेलेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो हमने क्या बोला, हमारे पास क्या है, capital R capital Y capital R small Y small R capital Y small R small Y, ठीक है, ये है हमारे पास। चलो ओके, हम्म, यहाँ पे मैंने कैपिटल लिख दिया है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक, और क्या लिखते हैं, फिर ये चीज जो यहाँ आई है वो यहाँ लिखेंगे, ठीक, ठीक है। फिर क्या है, capital small R capital Y small R small Y, ठीक है। हमने क्या कराया है इनका, हाँ हम इनका स्वयं परागण करा रहे हैं, इसका इसी के साथ आर आर वाई वाई का स्वयं परागण, इसलिए हमारे पास ये आई हैं, ठीक है। अब इसका चलो करवाते हैं। अरे ये क्या किया मैंने, हम्म, तो जब हमने पहले इन दोनों का करवाया है, हम्म, पहले इन दोनों का करवाया है, तो हमको क्या मिला यहाँ पे, capital R capital R capital Y capital Y, ठीक। फिर इन दोनों का करवाया है, क्या मिला हमें, capital R capital R capital Y small Y, ठीक। फिर इन दोनों का कराएँगे तो क्या मिला, कैपिटल आर, क्या मिला, small R capital R small Y. उफ, इतना कंफ्यूजिंग, हाँ ठीक है ना। इस इसका उससे कराया तो capital R small R capital Y capital Y, दो बार कैपिटल वाई आएगा। अच्छा लो, फिर लास्ट कराया क्या मिला, capital R small R capital Y small Y, ठीक है, ये मिला। अब इसका इससे कराएंगे, capital R capital R capital Y small Y. Hi mummy कितना कैपिटल कैपिटल स्मॉल स्मॉल, हम्म ठीक है। अब इसका इन दोनों कराएंगे, क्या मिला, capital R capital R small Y small Y. Next का आया हमारे पास capital R small R, next का क्या आएगा हमारा, इसका इसके साथ है ना, तो कैपिटल वाई है। देखो बच्चों बहुत ध्यान से बनाना है ना, बिल्कुल भी कंफ्यूजन मत रखना, ठीक है, बहुत ही कंफ्यूजिंग है, बहुत कंफ्यूजिंग है। हम्म हम्म चलो अब इसका लास्ट वाले से कराएंगे, क्या मिला हमको, capital R small R small Y small Y. चलो तीसरे का कराया, capital R small R capital Y capital Y, ठीक है ना। फिर कराया क्या मिला हमको, capital R small R capital Y small Y, ठीक है। फिर नेक्स्ट का कराया तो क्या मिला हमको, capital R capital R, oh sorry small R small R capital Y capital Y, ठीक है। नेक्स्ट का कराया क्या मिला, small R small R capital Y small Y. फिर लास्ट आ जाता है हमारे पास, अब लास्ट में क्या है, capital R small R capital Y small Y, ठीक। फिर हमारे नेक्स्ट पे आते हैं, क्या मिला हमको, capital R small R cap small small Y Y, है ना, स्मॉल स्मॉल वाई वाई, ठीक है। हाँ, फिर क्या मिला हमको, small R small R capital Y small Y, और लास्ट में हमको मिला स्मॉल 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 और स्मॉल। उफ, फाइनली ये हमारा पुनेट स्क्वायर बन गया है ना। चलो इसको देखते हैं अब हमें यहाँ पर क्या-क्या मिला। हम्म, हम्म, चलो ब्लू उठाते हैं। अब हमने क्या बोला, इसके अनुपात की बात करी थी, ठीक है। हमारा अनुपात क्या था, अगर हम फिनोटाइप की बात करते हैं, हम्म, फिनोटाइप की अगर बात करते हैं तो इसका अनुपात कितना था, फिनोटाइप का अनुपात था भाई nine is to three is to three is to one, यानी कि हमें कितने मिले, नौ। क्या मिले हमको भाई, नौ हमको क्या मिले, पीले गोल, ठीक है। तीन क्या मिले हमको, गोल, ठीक, हरा, गोल हरा, ठीक। तीन क्या मिले हमको, झुर्रीदार, झुर्रीदार पीले, ठीक। और एक क्या मिला हमको, झुर्रीदार, झुर्रीदार हरा, झुर्रीदार हरा मिला एक, ठीक है। तो ये हमारा रेशियो है nine is to three is to three is to one आया हमारे पास, ठीक है। चलो देखते हैं इसमें अब कौन सा क्या है। हम्म, सबसे पहले हम नाइन उठाते हैं कि नाइन कौन सा आया। हम्म, तो नाइन जो है हमारा पीला गोल, हम्म, पीला गोल। चलो तो ये जो कैपिटल आर कैपिटल आर और कैपिटल वाई कैपिटल वाई यहां लिख देती हूँ, capital R capital R capital Y capital Y, ये क्या है? पीला, पीले गोल है ये, ठीक है, ध्यान रखना इसको। Small R small R small Y small Y, ये क्या है? ये झुर्रीदार, झुर्रीदार हरा, ठीक है। ये दोनों क्या थे हमारे पास? प्योर थे, ओरिजिनल फॉर्म यही दोनों थी, ठीक है। बाकी क्या आया? मिक्स आया, गोल और हरा और झुर्रीदार पीला, ये क्या है? मिक्स है हमारे पास। चलो देख लेते हैं कौन सा क्या आया। तो भाई कितने capital R capital R capital Y capital Y, one, ठीक है। आ, और क्या है? ये भी दिखाएगा अपने आपको कि कैपिटल आर कैपिटल आर है टू, ठीक है ना। और क्या है? थ्री फोर, ये भी दिखाएंगे, ठीक है। और बताओ और कौन कौन से हैं, जल्दी बताओ और कौन कौन से हैं। हम्म, आ, ये हो गया, ठीक है। ये क्या है अपना? फाइव, फाइव, ये हो गया सिक्स। और कौन से हैं ढूंढो, जल्दी ढूंढो। सिक्स हो गए, हाँ सेवन ये हो गया, एट ये हो गया, क्योंकि कैपिटल तो है ही ना इसमें, आर और वाई है ना। और क्या हो गया, और कौन सा बचा बताओ? ये वाला, ठीक है, ये हो गया नाइन, ठीक। तो नौ हमारे क्या है, ये पीले गोल हैं, ठीक है। और झुर्रीदार हरा हमारा सिर्फ एक है, सिर्फ एक, ये रहा जो हमारा ओरिजिनल था, ठीक है। ये क्या था हमारा? ओरिजिनल था, झुर्रीदार हरा, ठीक है ना। अब अगर हम बात करते हैं गोल हरा जो मिला है हमको, ठीक, तो बताओ मुझे गोल हरा एक तो ये मिला हमको, हम्म, गोल हरा ये था, हम्म, और ये था गोल हरा, ठीक। और कौन सा था गोल हरा भाई? ये वाला था गोल हरा, ठीक है। ये तीन हमारे गोल हरे हो गए। हमने कहा ना गोल हरा तीन है, ठीक है। तो यहाँ पे गोल हरा वन टू और थ्री, वन टू और ये थ्री, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, nine is to three is to तो आ गया और एक वन भी आ गया, बचा क्या हमारे पास? एक थ्री बचा, ठीक है। तो थ्री में क्या है हमारे पास? झुर्रीदार पीला, ठीक है, तो झुर्रीदार पीला कौन सा है? ये वाला है एक तो, ठीक, झुर्रीदार पीला एक तो ये आ गया हमारे पास, ठीक है। और कौन सा आ गया? हम्म, जल्दी बताओ कौन सा आ गया? नंबर वन तो ये हो गया है, ये हो गया झुर्रीदार, झुर्रीदार पीला, ठीक है। नंबर टू हो गया है, ये हो गया झुर्रीदार पीला, नंबर थ्री हो गया है। देखो सारे के सारे कवर हो गए ना, तो हमारे पास आ गया nine is to three is to three is to one, ठीक है। आगे देखो सारे के सारे, है ना, ठीक है। तो ये हमारा क्या था, ये हमने फिनोटाइप की बात करी थी, मतलब जिसको हम देख सकते हैं, ठीक। वहीं अगर हम इसके जीनोटाइप की बात करते हैं, इसके जीनोटाइप की बात करते हैं, तो इसका जीनोटाइप कैसा आएगा हमारे पास? One is to two is to one two four two one two one, ठीक है। तो ये क्या गया इसका जीनोटाइप, ठीक है ना। बताओ अभी यहाँ किसी को दिक्कत? सबको क्लियर है ना? देखो बहुत साफ साफ प्यारा प्यारा अच्छे तरीके से आप लोगों के लिए मैंने बनाया है, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना कि मैम समझ में नहीं आ रहा है वरना मार लगेगी। हम्म, चलो पुनेट स्क्वायर मैंने बता ही दिया है, ठीक। अब एक बार जो थ्योरी है थ्योरी देख लेते हैं, चलो कि भाई क्या मेंडल नियम के अनुसार जनक से लक्षण स्वतंत्र होकर संतति में जाते हैं, कोई लक्षण किसी से जुड़ा हुआ नहीं होता है, ठीक। अंततः एक लक्षण की वंशागति पर दूसरे लक्षण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, उसका अपना लक्षण है, उसका अपना लक्षण है, ठीक। उदाहरण के लिए मेंडल ने जब मटर के पौधे में दो जोड़ी विपर्यासी लक्षणों का लक्षण अंततः पीले गोल बीज वाले और हरे झुर्रीदार बीज वाले पौधे के मध्य संकरण कराया था, यानी कि कौन सा, ये, ठीक है, ये रहा देखो पीला और हरा, ठीक है ना। हम्म, चलो तो क्या हुआ, प्रथम पीढ़ी में प्रभावित नियम के अनुसार पीले गोल बीज वाली संतति प्राप्त हुई थी, है ना, हमने बात की थी, ठीक। क्या मिला था हमको, capital R small R capital Y और स्मॉल वाई, ठीक। किंतु प्रथम पीढ़ी में क्या हुआ, स्वपरागण कराने, जब इसका हमने स्वयं परागण कराया, इसका हमने स्वयं परागण कराया तो द्वितीय पीढ़ी यानी कि एफ टू जनरेशन में संतति हमको nine is to three is to three is to one मिली। ये देखो यहाँ पर स्वयं परागण हुआ था आर आर वाई वाई का, है ना, स्वयं परागण हुआ था, तो हमको क्या मिली, nine is to three is to one.
जिसमें नौ पीले गोल थे, हमने नाइन कैलकुलेट किए थे। एक हरा झुर्रीदार था जो ओरिजिनल था, तीन हरे गोल जनक थे जो भिन्न थे, ठीक है। और इसके आधार पर मेंडल के नियम ने दिया, मेंडल ने नियम दिया कि लक्षण स्वतंत्र होकर संतति में जाते हैं। इसी के बेसिस पे nine is to three is to three is to one पे। याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इजी है, बहुत प्यारे तरीके से समझाया गया है, भूलने वाली कोई चीज ही नहीं है। दो लक्षणों को लेकर संकरण कराया जाता है, दोनों लक्षणों के जीन जो होते हैं स्वतंत्र रूप से युग्मक में चले जाते हैं, स्वतंत्र रूप से अपना लक्षण प्रकट करते हैं। एक लक्षण का जीन दूसरे लक्षण के जीन की वंशागति को प्रभावित नहीं करता है, दोनों अपने अपने लक्षण दिखाते हैं। जिसको जहां जाना होगा वहीं जाएगा, ऐसा नहीं कि अरे तू यहाँ क्यों जा रहा है, यहाँ मैं चला जाता हूँ और मेरी जगह तू चला जा, नहीं भाई, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, ध्यान रखना, ठीक। आहा, और इसी के साथ आज का लेक्चर भी खत्म हो गया है, ठीक है। उम्मीद करती हूँ मजा आया होगा सीखने में, आना चाहिए, हम्म, आना चाहिए। चलो फिर आज के लिए इतना ही, जाते हैं फिर वापस आते हैं नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए क्या करो भाई, एंजॉय करो, मजे करो, खूब खेलो कूदो, अपना ध्यान रखो। लेकिन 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 भाई रुको रुको रुको, पढ़ाई करना मत भूलना, बहुत ज़रूरी है। ट्वेल्थ क्लास में हो, नहीं पढ़ोगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। हम्म, चलो फिर आज के लिए इतना ही, जाती हूँ, अगली क्लास में वापस आऊंगी। तब तक क्या करना है आपको, इसको रिवाइज करते रहना है, इसको रिवाइज नहीं करना है, जो अभी तक पढ़ाया है उसको रिवाइज करना है, ठीक है। चलो बाय बाय।